Yes, good evening, good evening to all of you. Good evening to all of you. Everyone please confirm बेटा, am I audible, am I visible clearly to all of you? एक बार <clears throat> सभी लोग कंफर्म कर देंगे, ऑडियो वीडियो क्लियर है? Audio video is clear to everyone. <clears throat> Everyone please confirm in the chat box बेटा। Good evening, good evening, good evening, good evening everyone. How are you all बेटा? <coughs> ऑडियो वीडियो क्लियर है, very good. How are you all, कैसे हैं आप सभी लोग? How are you all? फटाफट एक बार सभी लोग जल्दी से बता देंगे कैसे हैं आप सभी लोग। तबीयत ठीक है बेटा? <clears throat> तबीयत ठीक है। Good evening, good evening everyone. तो I hope you all are good और सभी लोग बहुत बढ़िया तरीके से अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। और I hope आप सभी लोगों ने सेकंड लेक्चर फॉलो कर लिया होगा, सेकंड लेक्चर कंप्लीट कर लिया होगा जो आज हम लोगों ने मॉर्निंग में कंप्लीट किया। Those who are following all the classes, जो इस कोर्स की सभी क्लासेस को फॉलो कर रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। एक आपकी क्लास आज मॉर्निंग में हुई है, जो कल क्लास यस्टरडे जो क्लास शेड्यूल थी, जो कि टेक्निकल इशू की वजह से नहीं हो पाई थी, उस क्लास को हम लोगों ने मॉर्निंग में कंडक्ट किया है। और ये आपकी रेगुलर टाइमिंग वाली क्लास है 6:30 टू एट थर्टी, ठीक है। तो I hope you all have attended. और अगर किसी से वो सेकंड क्लास मिस हो गई है तो उस क्लास को जरूर अटेंड कर लीजिए। In the second class we have discussed about the linear measurement, chain surveying, tape surveying का मेजरली हम लोगों ने डिस्कशन किया था, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन के अभ्यास की डेट आ चुकी है ट्वेंटियथ दिसंबर। जो लोग ट्रांसपोर्टेशन का एक सेशन पेंडिंग है, ट्रांसपोर्टेशन का हाईवे का जो अपना अभ्यास सीरीज है वो ट्वेंटियथ दिसंबर को होगा, morning ten A M, morning ten A M, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन का जो रिमेनिंग अभ्यास पार्ट है that will be scheduled for twentieth of December morning ten A M, ठीक है। तो 15-20 क्वेश्चन अभी हम लोग और कंप्लीट करेंगे। और कोई जनरल जानकारी, और कोई बातचीत, और कोई क्वेरी? मॉर्निंग में टाइमिंग क्या था? मॉर्निंग में टाइमिंग था 11 टू 1। आज जो मॉर्निंग में क्लास हुई है 11 टू 1, वीडियो अवेलेबल है, चैनल पर जाकर वीडियो देख सकते हैं।
ठीक है बेटा, ठीक है, ट्रैफिक के क्वेश्चंस किए भी थे और भी करेंगे। बिल्कुल बेटा, जो भी, जो भी आपकी डिग्री इक्विवेलेंट टू बीटेक है तो आप उसके लिए एलिजिबल हैं, you, you will be eligible for the exam. अगर आप कोई भी ऐसा कोर्स कर रहे हैं जो कि इक्विवेलेंट टू बीटेक है, इक्विवेलेंट टू ग्रेजुएशन है, then you can definitely appear for the exam. चलो तो बातचीत स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जिनका भी सेकंड लेक्चर मिस हो गया है जरूर कंप्लीट कर लीजिएगा, क्योंकि उसी के आगे से डिस्कशन यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है। So just start the, let's start the discussion. और before starting the class let me introduce myself for those who are new to this class और watching this class first time. So I am Kshitij Sachan. I have completed my MTech in structures, qualified GATE multiple time with good rank. This is my best GATE rank as you can see as of now, that is AIR 30. Subject जो हम लोग कंप्लीट करेंगे यहाँ पर डिस्कस करेंगे आपके गेट और ESE पॉइंट ऑफ व्यू से, वो होने वाले ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग और सर्वेइंग, जिसकी मैं बातचीत करने वाला हूँ आप लोग के साथ। So this is all about me. ये जो आपका कोर्स चल रहा है इसकी टाइमिंग है 6:30 P M to 8:30 P M, Monday to Friday, Monday to Friday. तो most probably this course will complete on thirty first of December. तो इसी साल इस कोर्स को कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। इसी साल, इसी साल इस कोर्स को हम लोग कंप्लीट कर लेंगे 2022 में। हम्म, पेपर तुम्हारा 2023 में है, समझ रहे हो। एक साल पहले कोर्स कंप्लीट करा देंगे। हाँ, actual length, nominal length, measured length सब अभी आ रहा है, सब सारी लेंथ यहाँ पर आ जाएंगी, तुम चिंता मत करो, ठीक है। <clears throat> कोई टेंशन की बात नहीं है। Sir I am a diploma student, that can I study this course? Yes, anyone, anyone who want to learn, who want to, who want to learn about the surveying, वो इन कोर्सेज को फॉलो कर सकते हैं, वो उनके लिए यूजफुल होगा, ठीक है। <coughs> दो लेक्चर अटेंड नहीं कर पाए, कोई बात नहीं बेटा, हो जाते कभी कभी इशू, बट अभी अगर आप स-, सारी चीज़ें सॉर्टेड हो गई हैं तो उनको रिकॉर्डेड फॉर्म में कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। तो 2022 में कंप्लीट करना है या 23 में? अब जिस हिसाब से तुम बार-बार एक ही चीज़ को पूछ रहे हो ना, तो फिर 2023 में ही कंप्लीट होगा, फिर मुझसे मत बोलना। आज क्या पढ़ाएंगे, बस अब आप आ गए हैं, बस आ गए हो तो अब मैं वही बता दूंगा। मैं तुम्हारा ही वेट कर रहा था, मैं वेट कर रहा था कि तुम अभी तक मुझे चैट बॉक्स में दिख नहीं रहे हो, हाँ तो अब आ गए हो तो देखो ये पढ़ाऊंगा, हम्म, सब, सब बताऊंगा, सब बताऊंगा।
हाँ हाँ लिया है, लिया है, लिया है, बड़ी चिंता है तुम लोग को इसकी है। <clears throat> चलो, so Monday to Friday classes होने वाली 6:30 टू 8:30। क्या पढ़ाएँगे सर, बच्चे का क्वेश्चन था, जवाब ये है। कंपास सर्वेइंग की बातचीत करेंगे सर। अब तक क्या-क्या पढ़ा चुके हैं एक बार उसको भी जरा बताते रहिए। Chapter number 1 fundamental of surveying, chapter number 1 fundamental of surveying हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। लास्ट क्लास, सेकंड क्लास में अगर बात करें तो चैप्टर नंबर 2 की बात कर रहे थे, that was the linear measurement, that was the linear measurement. तो काफी हद तक इसमें चीजें हम लोगों ने कंप्लीट कर ली है। We have discussed in detail about the scale, we have discussed in detail about the scale, और स्केल के साथ साथ हम लोगों ने बातचीत कर ली थी चैन सर्वे की, टेप सर्वे की, कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस डिस्कस करी थी, एरर्स के बारे में बात करी थी, करेक्शन के बारे में बात करी थी, और अब जो टॉपिक एक रह गया है that is the correction in the tape surveying, उसके बारे में बातचीत करेंगे। और after completing that discussion I will start the third chapter, और आज ही कंप्लीट करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अगर, अगर गले ने साथ दिया, अगर गले ने साथ दिया तो आज ही इसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और उम्मीद है गला साथ देगा, है तो अपने ही ना। चलो, so let's start the discussion. तो आज today we will cover the topic related to the compass surveying, objective of compass surveying, measurement of angles, meridians क्या होते हैं, बियरिंग्स क्या होता है, ट्रू बियरिंग, मैग्नेटिक बियरिंग, डेडिके-, मे-, मे-, जो भी बियरिंग आप मेजर करेंगे <clears throat> उनका डेजिग्नेशन कैसे करेंगे, उनके क्या-क्या मेथड्स हैं, क्या-क्या तरीके हैं to represent the, to designate the bearings. और the most important thing we will discuss about the local attraction. GATE 2023 सवाल आने की संभावना, GATE 2023 सवाल आने की संभावना, दैट इज <clears throat> लोकल अट्रैक्शन, ठीक है। चलिए, but before that we will discuss about the correction. तो भैया दो बातें डिस्कस करी गई थी, चलो अब इधर आओ। तो दो बातें डिस्कस करी गई थी, बातें करी गई थी एरर की, एरर होती है measured value minus true value. बातें करी गई थी करेक्शन की, करेक्शन होता है true value minus measured value. Error और करेक्शन में कोई संबंध है क्या? एरर और करेक्शन में कोई संबंध है क्या? तो बिल्कुल ये बातें निकल के आ गई थी कि एरर और correction magnitude wise will be same, magnitude wise will be same, <clears throat> लेकिन उनके नेचर में, नेचर एक दूसरे का अपोजिट होगा, ठीक है। अब बच्चा पूछ रहा था कि सर मेजर्ड वैल्यू क्या होती है, ट्रू वैल्यू क्या होती है, नॉमिनल वैल्यू क्या होती है, उसकी बात कर लेते हैं। जैसा मैंने ऑलरेडी ये बता चुका हूँ, फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। चलो अब थोड़ा डिटेल में बता देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। मान लो ये दो पॉइंट हैं ए और बी, मान लो ये दो पॉइंट है ए और बी। मैंने तुम में से किसी तीन लोगों से कहा कि इन दोनों पॉइंट के बीच के डिस्टेंस बताओ। जो इंस्ट्रूमेंट तुम्हें चाहिए ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, तुम सभी ज्ञानी हो, तुम्हें उस इंस्ट्रूमेंट को प्रॉपर यूज करना आता है। जाओ और फील्ड में इन तीनों पॉइंट्स, इन, इन दोनों पॉइंट्स के बीच के डिस्टेंस को मेजर कर लो। तो फॉर एग्जांपल नजीम, देवराज और आदित्य, नजीम, देवराज और आदित्य को यह काम दिया गया कि इन तीनों पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को मेजर कर लो, ठीक है। तो नजीम साहब गए, नजीम साहब ने बोला, नजीम, देवराज और आदित्य को यह काम दिया गया, तीन सर्वेयर थे, कि इन तीनों पॉइंट के बीच, इन दोनों पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को मेजर कर लो। नजीम ने मेजर किया, कोई इंस्ट्रूमेंट यूज किया, बोला सर इन, इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो 10.65 सेंटीमीटर है, मीटर है, लेट्स से। इसने बोला ये 10.65 मीटर है, ठीक है। देवराज ने बोला सर हमने अपना इंस्ट्रूमेंट यूज किया है, इन्होंने चैन यूज किया था फॉर एग्जांपल, हमने टेप यूज किया है, हमें टेप में ज़्यादा अच्छा लगता था, और आदित्य बोलेगा हमने ई डी एम आई यूज़ किया है। इन्होंने बोला सर इसके बीच की जो एक्चुअल डिस्टेंस है वो 9.96 मीटर है। आदित्य ने बोला सर इसके बीच की जो डिस्टेंस है वो 10.12 मीटर है फॉर एग्जाम्पल। सब रफ वैल्यू है, अब महान महान लोग इसको याद मत कर लेना, एक तो जो लिख दिया जाए सब याद कर ले, तो एग्जाम्पल है, ठीक है। क्या मैं इन तीनों वैल्यू को मेजर्ड वैल्यू बोल सकता हूँ, हाँ या ना, जल्दी से बता दो चैट बॉक्स में। <clears throat> क्या मैं इन तीनों वैल्यू को मेजर्ड वैल्यू बोल सकता हूँ, यस और नो? बहुत तेज जुकाम है, जल्दी बताओ। <coughs> क्या मैं इन तीनों वैल्यू को मेजर्ड वैल्यू बोल सकता हूँ, यस और नो, जल्दी बोलो भाई। All these are the measured value, और बताओ तो ये तुम्हारी measured value by the first of surveyor, second surveyor, third. अरे यार एक बात बताओ मेरे भाई, ये कैसे संभव है कि दो फिक्स पॉइंट, दो फिक्स पॉइंट के बीच की डिस्टेंस कैसे बदल जाएगी? तुम इंस्ट्रूमेंट बदल दे रहे हो, तुम सर्वेयर बदल दे रहे हो, तो क्या इन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस बदल जाएगी? जवाब आएगा नहीं। ये दो, अब इन दोनों पॉइंट की जो बीच की डिस्टेंस है वो तो एक ही वैल्यू होगी ना, ये तीन वैल्यू कैसे हो सकती हैं? वो तो एक ही वैल्यू होगी ना, ये तीन वैल्यू कैसे हो सकती हैं? तो अभी अभी के लिए क्या हम इन तीनों मेजरमेंट का एवरेज ले लें? क्या हम इन तीनों, अब मुझे तो एक ही वैल्यू चाहिए, तो 10.65 प्लस 9.96 प्लस 10.12 बाई 3 कर दें। फटाफट सॉल्व करके बताओ कितना आ रहा है। 10.65 प्लस 9.96 प्लस 10.12 बाई 3, तो ये आ रहा है 10.243।
तो इसको मैं बोल दूंगा 10.243 as of now, as of now 243 मैं बोल दूंगा इन दोनों पॉइंट के बीच में जो डिस्टेंस है वो 10.243 है। क्लियर है? नहीं, ऐसा नहीं कह सकते इंस्ट्रूमेंट खराब नहीं है बेटा, इंस्ट्रूमेंट खराब नहीं है। <clears throat> मैंने क्या बोला, एकदम एक्यूरेट मेजरमेंट कर पाना पॉसिबल नहीं है। हर इंस्ट्रूमेंट की भी अपनी एक लिमिटेशन है, हर इंस्ट्रूमेंट की अपनी एक लिमिटेशन है, यस और नो। हर सर्वेयर की अपनी एक लिमिटेशन है। <coughs> Are you getting this point? तो हम बोल रहे थे बार बार कि ट्रू वैल्यू चाहिए, ट्रू वैल्यू चाहिए, कैसे आएगी ट्रू वैल्यू? तो this value we are going to consider as the true value, इसको हम लोग ट्रू वैल्यू मान लेंगे। और क्या कर सकते बताओ? थैंक यू सूरज जी। अरे जो बताना चाह रहा हूं बेटा एक बार उसको कंफर्म कर दो। तो मेजर्ड वैल्यू में भी एनी वैल्यू, हर depending upon the various factors, various parameter, based on these values मैंने बोल दिया ये ट्रू वैल्यू है। तो दो चीजें आ रही थी, एक तो था ट्रू वैल्यू और एक तो था मेजर्ड वैल्यू। इनका डिफरेंस क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो here we are considering the mean value as the true value, here we are considering the mean value as the true value, ठीक है। अभी डेजिग्नेटेड लेंथ क्या होता है, नॉमिनल लेंथ क्या होता है, स्टैंडर्ड लेंथ क्या होता है, उसकी अभी हम लोग बात करेंगे। चलो तो भैया जब तुम मेजरमेंट कर रहे थे चैन और टेप से तो गलतियां होना तो स्वाभाविक है। कौन कौन सी गलतियां होंगी पहले ये समझेंगे, और जब गलतियां हो जाएंगी तो उन गलतियों का सुधार करेंगे। तो what are the various types of the error that can occur in the case of chain और tape survey, and what are various corrections required, what are the various corrections that we can apply in the case of chain or tape survey that we are going to discuss now. चला जाए तो वही अगला टॉपिक है। <clears throat> चला जाए। ये जो लो, ये जो, ये जो, ये जो वैल्यू में डिफरेंस आ रहा है, ये ट्रू वैल्यू है 10.243, इसकी आ रही 10.65। अब मैं ये जानना चाह रहा हूं, अब मैं ये जानना चाह रहा हूं कि ये जो एरर हुई है इस मेजरमेंट में, <clears throat> measured value minus true value, वो क्या-क्या पॉसिबल रीजंस है जिसकी वजह से ये एरर हो सकती है।
चलिए, तो पहला यहाँ पर जो एरर होगा that that is due to the standardisation. दूसरा स्लोप की वजह से एरर हो सकता है, तीसरा पुल की वजह से एरर हो सकता है, चौथा टेम्परेचर की वजह से एरर हो सकता है, और पांचवा आपके मेजरमेंट में, आपके रिजल्ट में सैगिंग की वजह से एरर हो सकता है। सैगिंग की वजह से भी एरर हो सकता है। एक एक करके सभी की बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं। आइए देखो, तो correction due to the standardisation सब लिखा हुआ है, मैं बता रहा हूं, तुम उसको ध्यान से सुनो। ये सब तुम्हें मिल जाएगा, ये ऐप पर अपलोड हो जाएगा, वहां से पूरा डाउनलोड कर लेना और बढ़िया आराम से नोट्स बना लेना। आ रहे हैं विकास, आ रहे हैं, आ रहे हैं, देख लिया डाउट, देख लिया बेटा। और इधर देखो, अब होता क्या, फॉर एग्जांपल तुम मार्केट गए, तुम मार्केट गए और मार्केट में तुमने बोला भैया एक 20 मीटर का टेप दे दो। मार्केट गए और तुमने बोला एक 20 मीटर वाला टेप दे दो। मार्केट में भैया जी ने तुम्हें पकड़ा दिया, होगा कहीं नहीं है, उन्होंने बोला ये लो एक टेप। तुमने उस टेप को देखा, कंपनी का नाम लिखा हुआ था, उसमें लिखा हुआ था टेप 20 मीटर का है। दिल को तुम्हें बिल्कुल सुकून मिल गया कि 20 मीटर का टेप मांगा था अंकल जी से और 20 मीटर का ही टेप मिल गया है। जीवन में खुशियां एकदम चरम पे थीं। ठीक है, <clears throat> तुम आए घर में, बोला गया ये दो पॉइंट है, इनके बीच की डिस्टेंस मेजर करो। <clears throat> तुम घर में बोला गया ये दो पॉइंट है, इनके बीच की डिस्टेंस है, ये दो पॉइंट है, इनके बीच के डिस्टेंस को मेजर करो। तुमने कहा हमें आता है और हमारे पास टेप भी है, लेके तुम चालू हो गए। तुमने इस बीच इसके डिस्टेंस को मेजर कर दिया और तुमने बोला सर इन दोनों पॉइंट के बीच की जो डिस्टेंस है वो 20 मीटर है। तुमने बोला सर इन दोनों पॉइंट के बीच की जो डिस्टेंस है वो 20 मीटर है। क्यों? क्योंकि जब तुमने टेप यूज किया तो टेप का स्टार्ट यहां पर था और टेप का एंड यहां पर था। जो टेप अभी हम खरीद के लाए थे, <clears throat> जो टेप अभी हम खरीद के लाए थे उसका स्टार्टिंग पॉइंट ए पे था, एंड पॉइंट, एंड पॉइंट क्या था, <clears throat> बी पे था। तो जाहिर सी बात है वो टेप पर, टेप जो था वो 20 मीटर का था, उसमें ग्रेजुएशंस थे, उसमें मार्किंग थे, उसमें लिखा हुआ था। तो स्टार्ट यहां पर था टेप का, एंड यहां पर था। बिना किसी दिक्कत के हमने क्या बोला कि इन दोनों पॉइंट के बीच की जो डिस्टेंस है वो 20 मीटर है। अब घर में कोई अनुभवी आदमी भी है, उन्होंने कहा यार 20 मीटर तो नहीं होना चाहिए, कैसी बातें कर रहा हूं, <clears throat> कुछ गड़बड़ लग रहा है, कुछ गड़बड़ लग रहा है।
तुमने ये जो रिजल्ट दिया इसमें किसी को डाउट हो गया, बोले नहीं हमने 20-25 साल पहले मेजर किया था तब तो ये डिस्टेंस कुछ और आ रही थी, पॉइंट अगर फिक्स है तो डिस्टेंस कम ज़्यादा कैसे हो गई। लगे तुम बहस करने, नहीं नहीं हमने सही मेजर किया है, हम तो आज ही पढ़ के आए क्लास से। ऐसा नहीं होता, सुना जाता है, बातों को ध्यान से सुना जाता है। तो तुमने कहा अच्छा चलो चेक कर लेते हैं, अब चेक कैसे करा जाए। तुमने कहा एक काम करो, हमने तो मेजर कर लिया है, एक बार आप, आप भी मेजर कर लो, अभी दोनों रिजल्ट सामने आ जाएंगे। तो सर्वेयर वन ने ये गेम किया था, सर्वेयर टू गए, उन्होंने ए पॉइंट और बी पॉइंट के बीच की डिस्टेंस को मेजर किया और वैल्यू कुछ और आ गई यार, वैल्यू कुछ और आ गई, 20 मीटर नहीं है, फॉर एग्जांपल 19 मीटर आ गई या फिर 21 मीटर आ गई, कुछ भी हो सकता है, 20 नहीं आई बस, ये 19 मीटर वैल्यू आ गई और या फिर 21 मीटर वैल्यू आ गई। अब घनघोर समस्या है, ये क्या चक्कर है, इनने भी सही मेजर किया, इनने भी सही मेजर किया, लेकिन ये, ये गड़बड़ हो कैसे रहा है, ये गड़बड़ हो कैसे रहा है। इनने भी सर्वे पढ़ी है, इनने भी सर्वे पढ़ी है, दोनों लोगों ने सही सही सर्वे पढ़ी है, हा? लेकिन ये हो कैसे रहा है बताओगे? ये प्रॉब्लम क्यों आ रही भाई मेरे? अगर दो पॉइंट फिक्स हैं तो उनके बीच की डिस्टेंस तो सेम ही रहनी चाहिए ना, बदल कैसे जाएगी? कोई आइडिया? अरे एक मीटर का होगा कि एक एमएम का होगा कि एक सेंटीमीटर का होगा, that is not our concern. Error तो एरर है ना, गलती तो गलती है ना भाई, छोटी गलती बड़ी गलती क्या होता है, हाँ? क्यों भाई? दोनों सर्वेयर सही है, दोनों सर्वेयर सही है, दोनों सर्वेयर सही है बेटा। प्रॉब्लम पता क्या हुई, खेल गए वो अंकल, उन्होंने जो तुम्हें टेप दिया था ना, अरे पुल उल छोड़ो, उन्होंने जो तुम्हें टेप दिया था, ये जो अंकल थे ये खेल गए, इन्होंने तुम्हें गलत टेप टपका दिया, थमा दिया। इन्होंने जो तुम्हें टेप दिया वो गलत टेप दे दिया, और उनकी भी गलती नहीं थी। ये गलती हुई कहां से थी? उस टेप की मैन्युफैक्चरिंग में गलती हो गई थी, उस टेप की मैन्युफैक्चरिंग में गलती हो गई थी, उसके ग्रेजुएशंस मार्क करते समय गलती हो गई थी। जो टेप 20 मीटर का तुम्हें बताया गया था वो एक्चुअल में 20 मीटर का था ही नहीं।
वो टेप या तो 20 मीटर से कम था या, या वो टेप 20 मीटर से ज्यादा था, लेकिन उसमें लिखा हुआ था 20 मीटर, स्टैंडर्ड था 20 मीटर, तो तुमने 20 मीटर मान के मेजरमेंट कर लिया था। इसमें किसकी गलती है? ये जो हमारे मेजरमेंट में गलती हुई है, ये गलती हुई है due to the standardisation. This error occurred due to the incorrect length of the chain और टेप। तो यही तो हम पढ़ा भी रहे हैं, हम कब बोल रहे कुछ और पढ़ लो, लो यही तो पढ़ा रहे हैं, यही तो पढ़ा रहे हैं। तो भैया संभावनाएँ देखिए, दुनिया संभावनाओं पे टिकी हुई है। क्या संभावनाएँ कि मान लो स्टैंडर्ड लेंथ, इसको स्टैंडर्ड लेंथ बोल दो या फिर इसको डेजिग्नेटेड लेंथ बोल दो। डेजिग्नेटेड लेंथ जो है वो टेप का था 20 मीटर, स्टैंडर्ड लेंथ बोल दो या फिर डेजिग्नेटेड लेंथ बोल दो, वो था <coughs> 20 मीटर। एक्चुअल में खेल कुछ और था, एक्चुअल जो टेप है वो 20 मीटर से ज्यादा है, मान लो 20.1 मीटर का है, मान लो <clears throat> मान लो वो टेप 20.1 मीटर का है। तुमने इस गलत टेप से मेजरमेंट किया है तो मेजरमेंट सही कैसे हो जाएगा, हमें ये नहीं समझ में आ रहा है। जब तुमने गलत टेप को यूज करके मेजरमेंट किया है तो तुम्हारी जो मेजर्ड वैल्यू होगी वो भी तो गलत होगी। <clears throat> तो क्या मैं बोल सकता हूं measured value, measured length of line जो कि गुरु है इनकरेक्ट, जो कि है इनकरेक्ट, ये तुमने मेजर कर ली थी 20 मीटर, ये तुमने मेजर कर ली थी 20 मीटर। अब मेरी इच्छा है कि मैं पता कर लूं कि correct length of the line क्या होगा, correct length of the line क्या होगा, जिसको मैं प्यार से बोल सकता हूं ट्रू वैल्यू। क्लियर है? डेजिग्नेटेड का मतलब मेरे लाल ये है कि अगर इस बोतल की कैपेसिटी, हाँ, इस बोतल की कैपेसिटी 1 लीटर है तो हम ये मान के चलेंगे ना कि इसमें जो पानी है वो 1 लीटर है। मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट की वजह से मान लो इसमें केवल 950 एम एल पानी आ रहा है, तो ये जो, ये जो गड़बड़ी हो रही है, this is due to the manufacturing of this bottle, yes और नो?
तो अगर 950 ml पानी आ रहा है तो एक्चुअल जो पानी इसमें आ रहा है वो 950 ml, एक्चुअल जो कैपेसिटी है वो 950 ml है, बट डेजिग्नेटेड या फिर स्टैंडर्ड जो कैपेसिटी है मेरे लाल वो 1000 ml है। जल्दी बोलो। हाँ सर, केवल यही एक संभावना है क्या? नहीं भाई, दूसरी संभावना भी है। मान लो, मान लो स्टैंडर्ड लेंथ जो टेप की है, <clears throat> स्टैंडर्ड लेंथ जो टेप की है मेरे लाल वो 20 मीटर है, और एक्चुअल जो टेप की लेंथ है या जो इसको आप बोल सकते हो इनकरेक्ट लेंथ ऑफ टेप है वो मान लो 19.9 मीटर का है। मेजर्ड लेंथ जो तुम्हारी है, मेजर्ड लेंथ जो है तुम्हारी और जिसको तुम बोल रहे हो इनकरेक्ट लेंथ है, इनकरेक्ट लेंथ वो मान लो तुमने मेजर कर ली कितनी, 20 मीटर। तो यहाँ पर भी तुम्हें पूछ सकता हूं तुम्हें करेक्ट लेंथ क्या होगी, करेक्ट लेंथ क्या होगी। देखो यार, तुम्हारा टेप सही है या गलत है, तुम सही से मेजरमेंट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, उससे इन दोनों पॉइंट के बीच की एक्चुअल डिस्टेंस में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तुम्हारा टेप सही है कि नहीं है, तुम्हारा टेप गलत है, यस और नो, तुम सही से मेजरमेंट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, इससे इन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस में कोई फर्क नहीं पड़ता, वो उतनी ही रहेंगी। समझ रहे हो? बताओ। तो इसी बात का फायदा उठा लेते हैं ना, इसी बात का फायदा उठा लेते हैं, लिख देते हैं correct into correct, this ratio proportion should be same, incorrect into incorrect. जादू होने वाला जादू, ध्यान से देखना। तो मैंने बोला correct length of the tape कितनी थी, वो है 20 metre. Correct length of the line कितनी, वही तो हमें नहीं पता है। Incorrect length of the tape कितना है, 20.1 metre. Incorrect length of the line कितनी मेजर करके घूम रहे हो तुम, that is going to be 20 metre. क्या तुम यहां से एक्स निकाल सकते हो? जल्दी बोलो हाँ या ना, जल्दी बोलो हाँ या ना। देख रहे हो इनके, देख रहे हो, गलत जगह आ गए हो तुम, गलत जगह आ गए हो, हाँ? कोई फायदा नहीं है मेहनत करने का।
हाँ? यहाँ पर सर्वेइंग पढ़ रहे हैं हम लोग, यहाँ पे सर्वेइंग पढ़ रहे हैं, गेट और ईएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। फरवरी में गेट का पेपर है, गेट को क्वालिफाई कर लेते तो पीएसयू में नौकरी मिल जाती है, हायर एजुकेशन के लिए जा सकते हैं, एमटेक के लिए जा सकते हैं, पीएचडी के लिए जा सकते हैं, अच्छा करियर सेटल कर सकते हैं, हैं? खुशहाल जिंदगी जी सकते हैं। ईएस बन जाओगे, ईएस क्वालिफाई कर पा जाओगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट के बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जहां पर आप एक अच्छी पोस्ट से अपने इंजीनियरिंग करियर की शुरुआत कर सकते हैं, उसकी तैयारी चल रही है यहाँ पे। ठीक है, ठीक है। <clears throat> चलो नहीं पता होगा उसको तुम लोग यार, और नहीं पता होगा उसको क्या चल रहा तो बता दिया मैंने, इसमें इतनी बड़ी बात क्या है। हाँ चलो आओ। सो सिमिलरली यही सी और सी और इनकरेक्ट इनकरेक्ट इनटू इनकरेक्ट यहाँ खेल जाए क्या, बोलो? यही गेम यहाँ पर भी खेल जाए क्या? Correct length of the tape कितना था, 20, correct length of the line यही तो हमें नहीं पता है। Incorrect length of the tape 19.9 है, incorrect length of the line कितनी है 20, x will be equal to 19.9 metre. ये है भैया करेक्ट लेंथ। दो पॉसिबिलिटी थी, दो पॉसिबिलिटी थी। पहली पॉसिबिलिटी, पहली पॉसिबिलिटी, पहली पॉसिबिलिटी जब हमारी actual length of the tape designated और स्टैंडर्ड लेंथ से ज्यादा है। यहां पर क्या है, जब actual length of the tape is less than from the designated और standard length of the tape. तो अगर पहले वाले केस में बात करें तो एरर कितनी हुई है, एरर हुई है measured value minus true value. Measured value तो तुम्हारी 20 और ट्रू वैल्यू तुम्हारी आ रही लाइन की 20.1, एरर हो रही है माइनस का 0.1, एरर हो रही है माइनस का 0.1। तो करेक्शन कितना अप्लाई करोगे, करेक्शन अप्लाई करोगे प्लस का 0.1। सिमिलरली अगर यहां पर बात करें तो एरर होगा measured value minus true value, measured value थी 20, ट्रू वैल्यू है 19.9 और एरर हो रही है प्लस 0.1 की, तो यहां पर करेक्शन कितना अप्लाई करोगे, माइनस 0.1। यहां तक की बात क्लियर है? यहां तक की बात क्लियर है <coughs> मेरे लाल? अगर यहां तक की बात क्लियर हो तो एक बहुत इंपॉर्टेंट कंक्लूजन हम लोग ड्रॉ करने जा रहे हैं अब, और ये कंक्लूजन हमारा आगे बहुत काम आएगा।
ठीक है, तो अब एक इंपॉर्टेंट कंक्लूजन यहां से ड्रॉ करने जा रहे हैं। तो मैंने कब कहा मेरे लाल कि सिर्फ एक ही वजह से एरर हो सकती है? अभी पहले रीजन पढ़ रहे हैं, there will be multiple type of error, उस केस में मल्टीपल करेक्शन अप्लाई करने पड़ेंगे। हाँ, अभी तो मैं केवल स्टैंडर्डाइजेशन की जो एरर है उसको डील कर रहा हूं। ठीक है, तो क्या मैं बोल सकता हूं, let me draw a very important conclusion from this example. If the incorrect length of the chain or tape is greater than the correct length of the chain or tape, if the incorrect length of the chain or tape is greater than the correct length of the chain or tape, in this case the correction is going to be positive due to any reason. Due to any reason, अगर हमारे टेप या चैन की इनकरेक्ट लेंथ करेक्ट लेंथ से ज्यादा है तो उस केस में पॉजिटिव करेक्शन लगेगा। एक्सप्लेनेशन, एग्जाम्पल, न्यूमेरिकल, कंसेप्ट सब आपके सामने। कह सकते हैं ऐसा कि नहीं? जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी। कह सकते हैं ऐसा कि नहीं? अरे बोलो भाई। Can we say like this? Similarly, if the incorrect length of the chain or tape is less than the standard length or the, the de- designated length of the le- chain, uh, length of chain or tape, उस केस में क्या मैं बोल सकता हूं in this case the correction is going to be negative, the correction is going to be negative. किसका टीवी निकाल दें, किसका टीवी निकाल दें? ये दो एग्जाम्पल अलग अलग है, दो कंडीशन है प्रभु। लीजिए, अब ठीक है, अब ठीक है, बोलो। Can we draw these conclusion from this explanation, yes और नो? इन एक्सप्लेनेशन की हेल्प से क्या हम ये कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं बेटा?
खेलें आगे। ऐसा सवाल जब आता है तो प्यार से आपको दो नंबर दे जाता है। This type of the question will come in the exam in two mark. हो जाएँगे, हो जाएँगे। देखो, incorrect length of the tape और इनकरेक्ट लेंथ का multiplication it should be equal to the correct length of the tape and the correct length of the line, because length of the line is not changing. Bhavik, tape में गलती थी इसी वजह से तो लेंथ में गलती हुई, तो जितनी गलती टेप में थी उतनी ही गलती लेंथ में हुई। टेप भी सही है तो लेंथ भी सही है, अल्टीमेटली दोनों कंडीशन में लेंथ शुड बी सेम। चलें आगे, क्लियर है? अब रुक जाओ थोड़ा, अब खाई जाएगी स्ट्रेप्सिल्स। चलिए भाई, अब आगे बातचीत करते हैं। लेट्स सी, ठीक है, ये कंक्लूजन याद रखना भाई, ये कंक्लूजन याद रखना, ड्यू टू एनी रीजन खत्म हो गया। Correction for slope, correction for slope, correction for slope. कल तुमने पढ़ा था कि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होती क्या है, पढ़ा था कल तुमने पढ़ा था कि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, तो फॉर एग्जांपल हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को आपने डिफाइन किया था, if the two points are lying on the same plane, if the two points are lying on the same plane, if the two points are lying on the same plane, तो उन दोनों पॉइंट, उन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस को हम लोग बोलते थे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, यस और नो। लेकिन ऐसा कोई जरूरी थोड़ा है, ऐसा कोई जरूरी थोड़ा कि जीवन में तुम जो कुछ भी मेजरमेंट करने जाओ, अरे हाँ, वो थोड़ा सा दिक्कत होने लगती है इसलिए खा लिया। अब, अब बस दो ही। सुबह तुम लोगों ने खूब बैक टू बैक खिलाई। हम्म, तो बस दो खत्म, गेम ओवर हो गया, इसका भी खेल खत्म हो गया। पढ़ लिया मैंने इसको दिन में फिर। हम्म, ठीक है, चलो आओ इधर आओ, मजे ले रहे हो यार तुम लोग मेरे। आओ इधर देखो। तो अब गेम क्या बेटा <clears throat> कि मान लो तुम कभी मेजरमेंट करने गए, जमीन कुछ इस तरीके की थी। अरे भैया जरूरी थोड़ा है, अरे ऐसा कोई जरूरी थोड़ा है कि जमीन हमेशा ऐसी समतल और प्लेन ही मिले, ऐसा कोई जरूरी तो नहीं है। अब भैया ग्राउंड में स्लोप था तो क्या करें, मुझसे कहा गया कि ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस मेजर करो। ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी, इन दोनों पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को मेजर करो। तुमने कहा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तुमने लिया टेप, तुमने लिया टेप, यहाँ रखा, यहाँ से यहाँ तक खींचा, तुमने डिस्टेंस को मेजर कर लिया। This is going to be your measured value, this is going to be the measured value. मेरे लाल, मेरे लाल, बस मुझे ये बता दो, ये जो भी मेजर्ड वैल्यू है तुम्हारी, क्या ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है? ये जो भी मेजर्ड वैल्यू है तुम्हारी, क्या ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है between the point A and B? क्या ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है between the point A and B? Answer is going to be definitely no. ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस नहीं है between the point A and B. क्यों नहीं है? तो कौन सी डिस्टेंस है? ये इंक्लाइंड डिस्टेंस है, ये इंक्लाइंड डिस्टेंस है between the A and B. Horizontal distance क्या होगा? अगर हम इस बी पॉइंट का प्रोजेक्शन ले लें इस ए वाले सेम पॉइंट पे, तो मान लो ये पॉइंट बी डैश हो गया, बी प्राइम हो गया। So this is going to be the true value of the measurement and this is going to be the horizontal distance. This is going to be the horizontal distance between the point A and B. Yes or no?
<clears throat> बोलो। लेकिन समस्या ये है कि ग्राउंड की प्रोफाइल है जो उसमें स्लोप है थीटा, ग्राउंड की जो प्रोफाइल है उसमें स्लोप है थीटा, तो अब क्या जमीन में कैसे कैसे ये टेप लगाएं हम ए और बी डैश के बीच में? ड्रिल विल कर डालें क्या? संभव नहीं है। तो प्रैक्टिकली फील्ड में जो तुम मेजर कर पाओगे वो इंक्लाइंड ही मेजर कर पाओगे, बट हमें चाहिए हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। लगाना पड़ेगा थोड़ा सा दिमाग, लगाना पड़ेगा थोड़ा सा दिमाग, लगा दिया जाए, बोलो। और अगर मैं ध्यान से देखूं, अगर मैं यहां पे एक आर्क ड्रॉ कर दूं समथिंग लाइक दिस, तो तुम्हें नहीं लगता बेटा मेजर्ड वैल्यू जो होगी वो हमेशा ज्यादा होगी as compare to the true value due to slope, due to slope. क्या ये लाइन मैं लिख, लिख सकता हूं? बोलो। और मेरे लाल, अगर, अगर इतनी बात समझ गए हो तो तुम जानते हो एरर होता है measured value minus true value, ये हमेशा ज्यादा ये हमेशा कम। तो स्लोप की वजह से क्या हमेशा पॉजिटिव एरर होगी? स्लोप की वजह से क्या हमेशा पॉजिटिव एरर होगी, यस और नो? और मेरे लाल, अगर एरर हमेशा पॉजिटिव होगी तो तुम्हें नहीं लगता है करेक्शन ड्यू टू स्लोप जो होगा वो निगेटिव होगा? और कभी-कभी नहीं, कभी-कभी नहीं, हमेशा होगा। अरे ये जो एक्स्ट्रा मेजर कर लिए हैं यही तो है सी स्लोप, यही तो है सी स्लोप, यही तो है सी स्लोप, यस और नो? तो दो संभावनाएं हैं बेटा फील्ड में। अगर आप इस थीटा को मेजर कर सकते हैं, थीटा कैसे मेजर करेंगे? तो हमारे पास एक सर्वे में इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको बोलते हैं क्लीनोमीटर। तो clinometer is a instrument which can be used for measuring the ground slope. Clinometer is the instrument which can be used for measuring the ground slope. तो अगर क्लीनोमीटर अवेलेबल है, अगर आप ये थीटा मेजर कर सकते हैं तो करेक्शन निकाल लो। अरे बचा क्या? तो सी स्लोप होता है true value minus measured value. अगर ये एल है, ये थीटा है, तो ये एल कॉस थीटा हो जाएगा क्या? जल्दी बोलो हाँ, जल्दी बोलो हाँ, जल्दी बोलो हाँ।
ध्यान रखना मैं करेक्शन की बात कर रहा हूं। तो ट्रू वैल्यू क्या है? True value should be the L cos theta, measured value is L. अभी तो बताया था ये करेक्शन हमेशा निगेटिव होगा, एल कॉस थीटा की वैल्यू कम होगी एल से, ये करेक्शन हमेशा निगेटिव होगा। तो कुछ याद व्याद नहीं करना, देखो जो है अपने आप आएगा, जो है अपने आप याद आएगा। पॉइंट क्लियर है? बोलो हाँ। दूसरी संभावना यह है कि अगर आप फील्ड में इन दोनों पॉइंट, अगर आप फील्ड में इन दोनों पॉइंट के एलिवेशन में डिफरेंस कितना है ये अगर मेजर कर सकते हैं तो भी तो हम सी स्लोप निकाल सकते हैं, तो भी तो हम सी स्लोप निकाल सकते हैं। यस और नो? अरे बोलो हाँ। बेटा ये एग्जैक्ट रिलेशन है, ये एग्जैक्ट रिलेशन है, बट ये जो दूसरा वाला रिलेशन लिखा हुआ है यहां से भी आप अप्रोक्सीमेटली सेम वैल्यू निकाल सकते हैं करेक्शन की, H square upon two L. Nature तो पहले ही बता दिया, कितनी बार बताएं। Slope correction will always negative, slope correction will always negative. तो अगर एच पता है तो ये अप्रोच लगा लो, अगर थीटा पता है तो दूसरी अप्रोच लगा लो। निगेटिव होगा दोनों केस में क्योंकि मेजर्ड वैल्यू ज्यादा होगी, ट्रू वैल्यू कम होगी। कोई तकलीफ किसी को? कोई तकलीफ किसी को? बोलो हाँ या ना। Any problem to anyone till now, you can ask your doubt, you can ask your query. If all the discussion till now is clear to everyone, please confirm in the chat box so that खेल आगे खेला जाए। तो सर आपने सुबह बोला था कि जब कभी भी बात होगी एरर की, जब कभी भी बात होगी करेक्शन की, हमें दो चीजें चाहिए। पहला हमें उसका चाहिए मैग्नीट्यूड, दूसरा उसका चाहिए नेचर, दोनों बता दिए। तो if h is known, this is going to be the magnitude. If theta is known, previous slide is going to be the magnitude. Nature wise अगर बात करें, slope correction always negative. Correction due to the standardization, correction due to the standardization may be positive, may be negative. अरे सब तो बताया है, याद कहाँ करवा रहे हैं? लो कहाँ याद करवा रहे हैं? याद तो हम करवाते नहीं है भाई, हमें खुद ही नहीं याद रहता, तुम्हें क्या करवाएंगे, हमें खुद ही आज तक नहीं याद रहता है। ये देखो, तो ये it may be positive, it may be negative, दोनों केस बताए थे।
तो कोई ये फॉर्मूला और मूला नहीं है भैया, सब बेसिक बेसिक खेल रहे हैं। तो दो, दो बात, अब देखो दोनों, एक ऐसी भी तो संभावना हो सकती है, एक ऐसी भी तो संभावना हो सकती है कि आप कोई मेजरमेंट करने गए, आप कोई मेजर, <clears throat> आप कोई मेजरमेंट करने गए, वहां पर स्लोप भी था और यहां पर स्टैंडर्डाइजेशन की वजह से भी गलती हो गई। वो जो 20 मीटर वाला टेप था वो 19.9 मीटर का ही था। तो उस केस में ट्रू वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए तुम्हें नहीं लगता है तुम्हें दोनों गलतियों को सही करना पड़ेगा? यस और नो? अगर वहां पर स्टैंडर्डाइजेशन की वजह से एरर हो रही है तो you need to apply the correction for that. अगर वहां पर स्लोप भी है, अगर वहां पर स्लोप भी है तो उस केस में क्या करना पड़ेगा आपको? In that case you need to apply the correction for slope also. क्या दोनों करेक्शन निगेटिव ही होंगे? नहीं भैया, स्टैंडर्डाइजेशन वाला करेक्शन में भी पॉजिटिव में भी निगेटिव, समझ रहे हो? लेकिन स्लोप करेक्शन हमेशा क्या होगा? निगेटिव होगा। तो उस केस में फिर आप नेट करेक्शन अप्लाई करेंगे, उस केस में फिर आप नेट करेक्शन अप्लाई करेंगे। कहानी क्लियर है? तो मल्टीपल करेक्शन वाले जो क्वेश्चन होते हैं, yes yes it may be, अगर incorrect length of the chain और tape is greater than the correct length of the correct length of the chain और tape, in that case correction will be positive. अगर इनकरेक्ट लेंथ जो है वो करेक्ट लेंथ से कम है, in that case the correction will be negative. Let's move to the next point. Let's move to the next point. अगला जो करेक्शन है, करेक्शन ड्यू टू टेम्परेचर। अच्छा, टेम्परेचर भी खेल खेलेगा अब। चलो आओ, हुआ क्या? अरे भैया सुबह ही बताया था, हर मटेरियल हर इंस्ट्रूमेंट एक स्टैंडर्ड टेम्परेचर पे काम करता है। स्टैंडर्ड टेम्परेचर पे अगर आप उस इंस्ट्रूमेंट को वर्किंग टेम्परेचर पे यूज करेंगे तो सही रिजल्ट देगा। तो मान लो जो टेप हम मार्केट से खरीद के लाए उसका जो स्टैंडर्ड टेम्परेचर था वो टी नॉट था, लेकिन फील्ड का टेम्परेचर, फील्ड टेम्परेचर या फिर temperature at the time of measurement जो है वो टीएम है, उसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं टीएम से। क्या संभावनाएं हैं? देखो, अगर मैं बोलूं कि टी ए, अगर मैं बोलूं टी नॉट और टीएम सेम है, अगर मैं बोलूं टी नॉट और टीएम सेम है, तो क्या उस केस में टेम्परेचर की वजह से कोई एरर होगी?
अगर मैं बोलूं टी नॉट और टी एम सेम है तो क्या उस केस में टेम्परेचर की वजह से कोई गलती होगी? हमारे मेजरमेंट में क्या टेम्परेचर की वजह से कोई एरर आएगी? आंसर इज अनडाउटली नो। गलती कब आएगी, गलतियां कब होंगी? मान लो दो संभावनाएं हैं यहां पर। तो पहली संभावना है कि मान लो T M is greater than T naught है, और दूसरी संभावना है कि T M is less than T naught है। जैसे एग्जाम्पल, स्टैंडर्ड टेम्परेचर जो था वो 30 डिग्री सेल्सियस था, for example 30 degree Celsius standard temperature था। अब अभी बाहर जाके देखो टेम्परेचर होगा 20, एरर होगी। टेम्परेचर था 30 डिग्री सेल्सियस, जून में मेजरमेंट कर रहे हैं, टेम्परेचर है फील्ड का 45, गलती होगी। यस और नो? अगर स्टैंडर्ड टेम्परेचर और temperature at the time of measurement same है, कोई गलती नहीं होगी। देखो मैग्नीट्यूड की तो कोई दिक्कत नहीं है। मैग्नीट्यूड जो होता है, सी टेम्परेचर जो होता है वो delta T L alpha, L alpha delta T होगा, that's it. Length of the tape, thermal coefficient of the tape material जो है, delta T is the temperature difference, this is going to be the magnitude. चिंता मुझे मैग्नीट्यूड की नहीं है, मेरी जो असली चिंता है इस केस में वो है नेचर की। मेरे को जो असली टेंशन है वो है इसके नेचर की। बताओ क्या ये हमेशा पॉजिटिव होगा या फिर हमेशा निगेटिव होगा? कह नहीं सकते सर, अभी थोड़ा कहने में, अभी थोड़ा कहने में जल्दबाजी हो जाएगी सर, मत कहो यार लो। तो देखो अगर T M is greater than T naught है, बस मुझे ये बता दो ऐसे हालात में टेप की लेंथ इंक्रीज करेगी या डिक्रीज करेगी? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, कंपास सर्वे नहीं पढ़ना है क्या? ऐसे केस में length of the tape will increase, तो जो अगर 20 मीटर का टेप है इस टेम्परेचर के ज्यादा होने की वजह से वो होगा तो 20 का, लेकिन बढ़ जाएगा 21 तक। अगर ऐसे हालात है श्रिंकेज होगा। अब इसके आगे मुझे कुछ नहीं आता, जो पढ़ के आया था सब भूल गया। अरे सही बता रहा हूं यार, ऐसे तो हम भी तो इंसान ही है, भूल जाते हैं लोग, भूल गए, भूल गए। अब इसके आगे पढ़ा तो था लेकिन भूल गए। अब तुम बताओ, पता नहीं क्या पढ़ लिया। <clears throat> अगर ऐसा हालात है, if the field temperature is greater than the standard temperature, in that case correction will be positive or negative.
If the incorrect length of the chain or tape is greater than the correct length of the chain or tape due to any reason, अबे due to any reason, due to any reason, answer नहीं बताओगे। If the incorrect length of the chain or tape is greater than the correct length of the chain or tape due to any reason, the correction will be, मतलब तुम्हारे भरोसे रहना बड़ा खतरनाक है, कभी गलती से सही में भूल जाए तो क्या ही करवाओगे तुम लोग। मुद्दा क्लियर है? मुद्दा क्लियर है, यस और नो? मुद्दा क्लियर है, यस और no? The discussion till now is clear to everyone, yes और no? The discussion till now is clear to everyone, yes और no? The discussion till now is clear to everyone, yes और no? <clears throat> Yes. <clears throat> Correction और error will opposite in nature. Correction and error will opposite in nature. अरे चलें आगे, आओ let's move to the next point, correction for the sag. अरे ये भी निपटा देते हैं, करेक्शन फॉर पुल। अब यार देखो तुम भी यार सब देखोगे, लो हाँ? देखना कहीं जुड़ा ना हो मेन लाइन से, दिखाते दिखाते गायब हो जाए, नहीं जुड़ा है। ये टेप है, देखो दो पॉइंट दिए गए, इनके बीच की डिस्टेंस को मेजर करना था, काले में काला दिख नहीं रहा है तो लाल देख लो भाई यार, क्या बताएं तुम्हारे लिए सब लेके बैठे, खतरों से खेल रहे हैं। देखो हम्म, ये देखो लाल और सफेद तो दिख रहा है। दो पॉइंट थे, दो पॉइंट थे, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस मेजर करनी थी, टेप लाए ऐसे खड़े हैं, तो जो भी टेप में रीडिंग आएगी क्या सही होगी कि गलत होगी? जल्दी बोलो, जल्दी। गलत होगी ना भाई। अरे अगर इन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस को मेजर करना है तो कुछ जुगाड़ ऐसा करो कि ये, ये टेप जो हो पुल को अप्लाई करो and the tape should be like this, the tape should be like this, yes और नो। टेप की ये अब तुम ऐसे करके खड़े हो लो, तो तुम्हें नहीं लगता इसको ऐसे करने के लिए, तुम्हें पता नहीं देख पा, नहीं देख पा रहे होगे, मैं नीचे पैर से इसमें पुल अप्लाई कर रहा हूं तब ये स्ट्रेट हो रहा है, समझ रहे हो? तो फिर बातें वही घूम फिर के वही है। जरा सा काम था, पूरा तार खुलवा दिया तुमने। हाँ? अभी घर वाले इसको सब सही करवाएंगे हमसे, तो कहेंगे पता नहीं क्या ऊपर फैला के रखते हो। लो देखो, हाँ, हाल देख रहे हो, ये प्लम्बॉब घूम रहा है, अलग ही चल रहा है। हैं? चलो ठीक है, आओ। तो let's say P naught is going to be the standard pull, standard pull, और पीएम जो है वो pull at the time of measurement है, pull at the time of measurement है, pull at the time of measurement है। पहले मैं बात करूंगा, मेरा मन है आज मैग्नीट्यूड की बात करने की। तो सी पुल जो होता है वो delta P L upon A E होता है, delta P L upon A E होता है। ला थोड़ा और खेला जाए, छोड़ो, ठीक है। तो पी एल अपॉन ए ई होता है। कितना पुल अप्लाई कर रहे हो, L is the length of the tape, A, A is the cross sectional area of the tape, E is the modulus of elasticity of the tape material. फिर वही बात है, मैग्नीट्यूड तो निकाल लेंगे, मुद्दा यह है कि नेचर क्या होगा। अब देखो, देखो अब इसको फील करना हम करेंगे नहीं, पहले बता दे रहे, तार काम का है, हैं अभी, क्योंकि इसमें लाइट वाइट फिट होनी। देखो ये पुल, ये मटेरियल जो है इसकी अपनी एक क्षमता है, उतना ही पुल लगाओगे तो ठीक है। अब तुम जिद्दिया गए हो एकदम, मान ही नहीं रहे हो, लगे पड़ो, बहुत ज्यादा पुल लगा दोगे तो क्या होगा? अगर इसके स्टैंडर्ड पुल से ज्यादा पुल अप्लाई, अबे नहीं रुक जा भाई, भावनाओं में आके ना, अगर हम इसके स्टैंडर्ड पुल से इसमें ज्यादा पुल लगा देंगे तो मैं नहीं लगता ये टेप जो है वो इलोंगेट कर जाएगा, एक्सपेंड कर जाएगा।
अरे सीधे थोड़ा टूट जाएगा, ब्रिटल मटेरियल थोड़ा है। मानोगे नहीं लग रहा, करवा के ही मानोगे। कर दें, जल्दी बताओ, खींच दें इसको। अरे स्ट्रेच हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? स्ट्रेच हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? और मेरे लाल जैसे ही ये स्ट्रेच हुआ खेल खत्म। If the PM is greater than P naught, length of tape will increase, और इनकरेक्ट लेंथ जो होगी वो करेक्ट लेंथ से ज्यादा हो जाएगी। फिर मैं भूल गया, क्या हो गया, आज भूल बहुत रहा हूं। If the PM is less than P naught, length of tail is, tape is going to be decreased, L dash will be less than L, the correction will be, the correction will, अबे ड्यू टू एनी रीजन, पहले ही बोल दिया, ड्यू टू एनी रीजन, चाहे पुल हो चाहे टेम्परेचर हो चाहे कुछ हो। बोलो बोलो। So in this case the correction is going to be positive, in this case the correction is going to be the negative. This is the magnitude and this is the nature. This is the magnitude and this is the nature. आओ बताओ, आओ कुछ लास्ट खेल खेलते हैं, and that is the correction due to sag. तो under the action of gravity, gravity की वजह से जब आप इन दो पॉइंट के बीच में डिस्टेंस को मेजर करना चाह रहे थे तो हमने लगाया टेप को, और टेप को बहुत ताकत से पुल लगाने के बाद भी दिक्कत क्या देखने को मिल रही है कि थोड़ा बहुत यहां पर इफेक्ट हो रहा है सैगिंग का। देयर इज ए इफेक्ट, बहुत कम बना क्या, चलो हम इसको सही मान लेंगे, हमें क्या। तो मान लो ये क्या हो रहा है, under the action of the gravity due to the self weight of the tape, due to the self weight of the tape, फालतू पंचायत नहीं होगी, देखो पढ़ाई में फालतू पंचायत नहीं, तो जो एक्स्ट्रा ज्ञान है वो अपने पास रखिए संभाल के, और सभी के पास है, तो उसको कमेंट करके बताने की जरूरत नहीं है, समझ रहे हो। तो एक्स्ट्रा ज्ञान जो कि यहाँ के लिए रिक्वायर्ड नहीं है उसको अपने पास रखो, वो मेरे पास भी। अरे हमने भी तो बीटेक किया है यार, तुम ही कर रहे हो क्या? हाँ? हमने बीटेक एमटेक पीएचडी कुछ नहीं किया है, क्यों फर्जी लगे पड़े हो? जो काम की चीजें वो पढ़ लें। हम्म, तो try to maintain the discipline of the class, ये बहुत जरूरी है जो आपको करना है, ठीक है भाई। तो under the effect of the sagging, under the effect of the sagging again हमें मेजर करना था ये, हम मेजर करके बैठे हैं ये। मेरे लाल, तुम्हें नहीं लग, तुम्हें नहीं लगता है, तुम्हें नहीं लगता है कि किसी भी वजह से due under the action of the sagging gravity की वजह से हमेशा मेजर्ड वैल्यू ज्यादा होगी ट्रू वैल्यू से, हमेशा मेजर्ड वैल्यू ज्यादा होगी ट्रू वैल्यू से, यस और नो। और अगर, अगर मेजर्ड वैल्यू हमेशा ज्यादा है ट्रू वैल्यू से, तो तुम्हें नहीं लगता एरर जो होगी सैगिंग की वजह से वो हमेशा निगेटिव होगी? मेजर्ड वैल्यू ज्यादा ट्रू वैल्यू से, ठीक है। अरे क्या कर रहा हूं, error will positive, always the error is going to be positive. और मेरे लाल, अगर एरर हमेशा पॉजिटिव होगी, अगर एरर हमेशा पॉजिटिव होगी तो आपको नहीं लगता correction due to sag is going to be always negative? Correction due to sag is going to be the always negative. बेटा विक-, विशाल सर की हेल्थ का इशू हो गया था, बीमार हो गए थे विशाल सर, तो अभी रिकवर कर रहे हैं, तो I think दो तीन दिन में आपकी क्लासेस शुरू हो जाएँगी। उसकी वजह से आपकी मैथ की क्लास नहीं हो पा रही थी, तो सर वाज हॉस्पिटलाइज्ड, जो कि अभी डिस्चार्ज हो गए हैं। तो very soon you will get the update about your maths classes, तो डोंट वरी फॉर दैट, ठीक है। <coughs> सर मैग्नीट्यूड क्या होगा? W square L, L cube upon twenty four P square. इस, अब यहाँ पर देखो गेम है, यहाँ पर गेम है, कैपिटल डब्ल्यू मतलब टोटल वेट, टोटल वेट, और ये वेट आपको पर मीटर भी दे सकते हैं, वो पर मीटर लेंथ भी टेप गिवन, वेट गिवन हो सकता है। सो डब्ल्यू स्क्वायर एल नॉट अगर बोल दूँ मैं एल वन की जगह, L one L naught cube, W square L naught cube upon twenty four P M square, pull at the time of measurement, P is the pull at the time of measurement. So in this way we can calculate the magnitude. Nature हमें पता चल गया। अब गेम ये है कि ऐसे हालात हो सकते हैं जहाँ पर मल्टीपल करेक्शंस लग रहे हो, जहाँ पर मल्टीपल करेक्शंस लग रहे हो। जैसे अभी मैंने एक एग्जांपल भी दिया था, मान लो स्टैंडर्ड लेंथ भी गड़बड़ है, स्टैंडर्ड लेंथ भी गड़बड़ है, साथ साथ वहाँ पर स्लोप भी है, तुमने पुल भी ज्यादा अप्लाई कर दिया है, टेम्परेचर भी उस दिन ज्यादा कम था कुछ, मान लो इतनी सिचुएशन है, तो मैंने लगता है उस केस में टोटल, टोटल नेट करेक्शन हमें निकालना पड़ेगा।
यस और नो? और टोटल नेट करेक्शन निकालने के लिए तुम्हें इन सभी करेक्शन के बारे में प्यारी प्यारी दो चीजें पता होनी चाहिए, अदरवाइज खेल हो जाएगा खराब। C sag W square L naught upon twenty four P M square, ये फॉर्मूला है। कैपिटल डब्ल्यू को हम लिख सकते हैं small W into L naught, तो अगर इसको हम यहाँ पर रिप्लेस कर देंगे तो सी सैग का फॉर्मूला जाएगा W square L naught cube upon twenty four P M square. ये दोनों फॉर्मूले बेटा, capital W is the total weight, total weight of tape, और स्मॉल डब्ल्यू क्या है, weight of tape per metre length, per metre length. अरे यार ऐसे समझ लो, ऐसे समझ लो, ऐसे समझ लो, सुनो, बोला गया कि एक टेप है दस मीटर का है, उसका वेट सौ ग्राम है। एक वेट जो ए, एक टेप जो है वो दस मीटर का है और उसका जो वेट है वो सौ ग्राम है। कैपिटल डब्ल्यू दे दिया। उन्होंने बोला जो मेजरमेंट में हमने टेप यूज किया है उसके एक मीटर का वेट दस ग्राम है। एक मीटर का वेट जो है वो दस ग्राम है और टोटल जो लेंथ हमने मेजर की वो दस मीटर है। टेन इंटू टेन सौ ग्राम। अब समझ गए? अब समझ गए कैपिटल डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू का गेम? अब समझ गए कैपिटल डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू का गेम, यस और no? So in this case, और बेटा अगर ऐसा कोई सवाल आएगा तो विश्वास मानो अगर ऐसा सवाल गेट में आता है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में तो प्यारे से दो मार्क्स आपको दे जाएगा। लेकिन कब? अगर आपने मैग्नीट्यूड और नेचर में कंफ्यूजन किया तो प्यारे प्यारे पॉइंट सिक्स सेवन मार्क्स चले भी जाएँगे, क्योंकि ऑप्शन वो इस तरीके से देंगे कि पॉजिटिव निगेटिव दोनों नेचर्स को कंसीडर करके ऑप्शन गिवन होंगे। सो मल्टीपल करेक्शंस को आपको अप्लाई करना पड़ सकता है। So in this way we have completed our discussion for the chapter number two, that was the linear measurement. अब बातचीत करने जा रहे हैं हम लोग अगला topic that we are going to start, that is going to be the compass survey. That is going to be the compass survey. That is going to be the compass survey.
चलिए, so this is going to be your chapter number 3. This is going to be your chapter number 3, compass surveying. जैसे चैन सर्वे की आपने बात करी, टेप सर्वे की आपने बात करी, तो चैन और टेप सर्वे में आपने बोला कि sir our main objective of the chain और tape survey was to measure the horizontal distance. Horizontal distance को हम लोग मेजर कर रहे थे, यस और no? We have not discussed anything related to the vertical distance. We have not discussed anything related to the vertical distance in the case of chain or tape survey. Yes or no? <clears throat> बोलो भाई। So similarly, what is the objective of the compass survey? <clears throat> The objective of the compass survey is to measure the bearing. The objective of the compass survey is measure is going to be measure the bearing. Sir ये क्या होता है बियरिंग? चलो अभी के लिए अगर मैं बोल दूं बियरिंग का, बियरिंग जो होती है वो हॉरिजॉन्टल एंगल होती है। बियरिंग जो होती है वो हॉरिजॉन्टल एंगल होती है। मान लो कि कोई तकलीफ तो नहीं होगी as of now, as of now. Yes, compass surveying we are going to use for the angular measurement. More precisely it will be used for the measurement of the bearings. और आगे चल के भी जब हम लोग बियरिंग्स को समझेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि बियरिंग्स कुछ और नहीं है, हॉरिजॉन्टल एंगल है। बियरिंग्स कुछ और नहीं है, हॉरिजॉन्टल एंगल है। Can we say like this? ये हम बोल सकते हैं, बोलो मेरे लाल, ये हम बोल सकते हैं। Can we say like this, yes और नो? बस इतना सा ऑब्जेक्टिव है। अब बियरिंग क्यों मेजर करना पड़ता है इसको हम लोग रिलेट करेंगे when, when we will discuss our next chapter, that is going to be the traverse survey. तो ट्रैवर्स क्या होता है पहले उसको समझेंगे, जो हमारे डिस्कशन का पार्ट होगा। Tomorrow we will discuss about the traverse survey, but as of now मैं ट्रैवर्सिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं थोड़ा सा यहाँ पर चेंज, चीज़ों को चेंज कर रहा हूँ। अभी हम लोग यहाँ पर केवल बात करने वाले हैं बियरिंग्स की, हॉरिजॉन्टल एंगल की। अगला सवाल, एक बचपन में तुमने मैग्नेटिक निडल देखी होगी, देखी मैग्नेटिक निडल? मैग्नेटिक निडल देखी, यस और no? You must have seen the magnetic needle, you must have seen the magnetic needle. तो मैग्नेटिक निडल का एक गेम होता था, मैग्नेटिक निडल का एक गेम होता था कि अगर आप उसको कितना भी डिस्टर्ब कर दो, उसको आप कितना भी डिस्टर्ब कर दो, और डिस्टर्ब करने के बाद जब उसको थोड़ा आराम दोगे तो एक टाइम के बाद वो किसी एक फिक्स डायरेक्शन को इंडिकेट करेगा, रिप्रेजेंट करेगा। तुम्हें पता है क्या वो कौन सी डायरेक्शन होती थी?
वही बता रहा हूं, प्रिंसिपल ही बता रहा हूं नजीम, प्रिंसिपल ही बता रहा हूं। अच्छा, मैग्नेटिक नीडल को किसी भी जगह पर रख लें, मैं अपने घर में रख लूं, तुम अपने घर में रख लो, कहीं भी रख लो, तुम्हें नॉर्थ साउथ पता चल जाएंगे। वो नॉर्थ और साउथ किसके होते थे, अर्थ के कि हमारे तुम्हारे घर के? तो एक्चुअल में बेटा अगर मैं बात करूं अर्थ की, एक्चुअल में बेटा मैं अगर बात करूं अर्थ की, तो गेम कुछ ऐसा है। This is going to be the north pole, this is going to be the south pole. हकीकत में हालात ऐसे होने चाहिए थे, हकीकत में हालात ऐसे होने चाहिए थे कि ये नॉर्थ साउथ एक्सिस हो गया, ईस्ट वेस्ट एक्सिस हो गया। बट जहां तक तुम्हें पता ही है, हम सभी को पता है कि our earth it is tilted at its own axis. Our earth is tilted at its own axis, पता ही है, 23 degree and half minute, yes और नो? तो उस टिल्ट की वजह से, उस टिल्ट की वजह से हमें एक नॉर्थ और एक साउथ और मिल रहा है। ये भी नॉर्थ है, ये भी नॉर्थ है, ये भी, सॉरी, ये साउथ है, ये वाइट वाला भी साउथ है, ये भी साउथ है और ये नॉर्थ है। तुम्हें नहीं लग रहा अब हो गया कंफ्यूजन? दुई दुई नॉर्थ और दुई दुई साउथ, दो दो नॉर्थ और दो दो साउथ, मामला हो गया कंफ्यूजन वाला, मामला हो गया कंफ्यूजन वाला। कंफ्यूजन चाहिए नहीं जिंदगी में अपने। क्या करें? बिल्कुल, तो नामकरण कर दो, नामकरण कर दो, अलग अलग हो जाएंगे भाई। इसको आज के बाद मैं बोल दूं ट्रू नॉर्थ, इसको मैं बोल दूं ट्रू साउथ, इसको मैं बोल दूं मैग्नेटिक नॉर्थ और इसको मैं बोल दूं मैग्नेटिक साउथ। बुरा तो नहीं मान जाओगे? बुरा तो नहीं मान जाओगे? यस और नो? अब तो कंफ्यूजन नहीं है, अब तो कंफ्यूजन नहीं है।
इनको मैग्नेटिक नॉर्थ मैग्नेटिक साउथ बोल देते हैं, जो एक्चुअल में टिल्ट की वजह से हैं। इसको जो एक्चुअल पोजीशन होनी चाहिए थी उसको मैं अगर ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ बोल दूं, बुरा तो नहीं मान जाओगे? और इतना बोलने से हमारा कंफ्यूजन हो गया खत्म। अच्छा बस एक बात और बता दो आखिरी में कि <clears throat> जो मैग्नेटिक निडल थी, जो मैग्नेटिक निडल थी वो ट्रू नॉर्थ ट्रू साउथ को इंडिकेट करती थी या मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ को इंडिकेट करती थी? वो ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को इंडिकेट करती थी या मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ को इंडिकेट करती थी? बोलो मेरे लाल, बहुत समझदार हो। इसी बात को यूज कर लेते हैं for the measurement of the angles. धरती की सतह पर हैं हम लोग, कहीं ना कहीं नॉर्थ होगा, कहीं ना कहीं साउथ होगा, तुम्हें नहीं लगता है? चलो अभी आगे बात करेंगे, <clears throat> अभी आगे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन, ये लाइन एक ए बी अर्थ सरफेस पे ही है, सब अर्थ सरफेस पे गेम चल रहा है, सब अर्थ सरफेस पे गेम चल रहा है। ये एक लाइन है ए बी, इसका एंगल बताओ। What is the horizontal angle of this line AB? What is the horizontal angle of this line AB? What is the horizontal angle of this line AB? What is the horizontal angle of this line AB? What is the horizontal angle of this line AB? We cannot tell. हम इसका हॉरिजॉन्टल एंगल बता ही नहीं सकते हैं, हम इसका हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर ही नहीं कर सकते हैं। कब तक? जब तक हमें रेफरेंस ना पता हो। अरे सर हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर करें तो करें कहां से? यस और नो? समझदार हो गए बहुत तेजी में। तो मैंने बोला ये, ये है, ये है रेफरेंस, परेशान ना हो, ये है रेफरेंस, ये है रेफरेंस। अब इसका हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर कर दो। तुमने कहा बस इतनी सी बात के लिए परेशान किया जा रहा हमें। तुमने सर ये एंगल मेजर कर लो थीटा, ये एंगल होगा इसका, ये एंगल होगा इसका horizontal angle. In the case of compass surveying, in the case of compass surveying reference के लिए जो हम लोग टर्म यूज करेंगे मेरे लाल, उसको हम लोग बोलेंगे मेरिडियन। रेफरेंस के लिए जो टर्म हम लोग यूज करेंगे उसको बोलेंगे मेरिडियन। इस एंगल के लिए जो टर्म आप यूज करते हैं उसी को बोलते हैं बियरिंग। इस एंगल के लिए जो आप टर्म यूज करते हैं उसको बोलते हैं bearing in the case of compass survey.
अब ये रेफरेंस क्या होगा, ये बियरिंग क्या होगा, इसकी अभी तक मैंने बात नहीं करी है। ये रेफरेंस क्या होगा, ये बियरिंग क्या होगा, मुझे नहीं पता है, बट हाँ कंपास सर्वे में जो रेफरेंस ले होगा उसको मेरिडियन बोल देंगे, उस जो एंगल हम हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर करेंगे उसको बियरिंग बोल देंगे। इतनी बात तो मैं समझ गया हूं, तुम भी समझ गए हो? बोलो हाँ, तुम भी समझ गए हो? बोलते नहीं है यार, ऐसे कैसे काम चलेगा भाई। आह। हम कह रहे बोलो हाँ तो बोलना है यस, ये और एक दिक्कत है। अरे हाँ बोलो हाँ, तुम्हें नहीं लगता है हाँ और यस की फीलिंग में फर्क है? क्यों? हाँ ये बात। आओ फिर खेलते हैं, आओ फिर खेलते हैं, चलो तो लेट्स सी। आओ भैया आगे आओ। हम्म, कुछ ज्यादा ही इंजॉय नहीं कर रहे हैं हम लोग। अरे कर रहे हैं, हाँ कर रहे हैं, एंजॉय कर करके पढ़ रहे हैं, कोई दिक्कत? हाँ, दो तरीके के कंपास हम यहाँ पर यूज करते हैं, एक होता है प्रिज्मेटिक कंपास, एक होता है सर्वेयर कंपास। ज्यादातर फील्ड में जो आपको देखने को मिलेगा होता है प्रिज्मेटिक कंपास। इनकी कंस्ट्रक्शन डिटेल, इनकी कंस्ट्रक्शन डिटेल से बहुत ज्यादा question GATE point of view से इंपॉर्टेंट नहीं है, बट थोड़ी सी बातचीत अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग करेंगे, ठीक है। <clears throat> थोड़ी सी, थोड़ी सी बातचीत हम लोग अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे। प्रिज्मेटिक कंपास की बेटा अगर आप बात करोगे, एक डब्बा, डब्बा है, डब्बा, ये डब्बा दिख रहा है, एक मेटल का बॉक्स है, उसमें पूरी एक रिंग अटैच्ड है, ये उसमें पूरी ये रिंग अटैच्ड है। यहाँ पर ग्रेजुएशंस है, एंगल्स हैं, दो है आई साइट और ऑब्जेक्टिव साइट। यहाँ पर एक पतला सा वायर लगा रहता है जिससे आप प्रॉपर साइटिंग करते हैं, रेंजिंग रॉड लगा के। इसको नीचे ट्राइपॉड से अरेंज करने का जुगाड़ होता है। यहाँ पर एक प्रिज्म लगा होता है, यहाँ पर एक ओपनिंग होती है जिससे आप क्या देखते हैं, नीचे के इस प्लेट के ग्रेजुएशंस और मार्किंग को देख पाते हैं।
बहुत जल्दी जल्दी बता गया। इस पॉइंट है जिस पे आपका ये पूरा गेम जो रिंग है, ग्रेजुएटेड रिंग, वो आपकी स्टे कर रही है। एक, एक मुद्दे की बात क्या है, इसमें जो ग्रेजुएशंस होते हैं वो इन्वर्टेड होते हैं और इन्हीं इन्वर्टेड ग्रेजुएशंस को करेक्टली आप पढ़ पाएं इसके लिए यहाँ पर एक प्रिज्म प्रोवाइड कर रखा गया होता है। तो प्रिज्म की हेल्प से देखोगे तुम ऐसे, वही वाला, वही वाला गेम है, क्रॉस स्टाफ ऑप्टिकल स्क्वायर, देखोगे तुम इस डायरेक्शन में बट तुम्हें दिखेगा नीचे एक डायरेक्शन में, और यहाँ है प्लेट। तो जब आप इस तरीके से देखते हैं इस ओपनिंग के through, then you will see the graduations in the correct manner in the normal way. Point clear है? बोलो हाँ, ठीक है। सिमिलरली अब यहां पर क्या है, यहां पर एक रिंग अटैच्ड है, इसके ग्रेजुएशंस फिक्स हैं, इसमें ये जो ग्रेजुएशंस हैं वो फिक्स हैं, ये रिंग मूव करेगी और इसकी हेल्प से आप एंगल मेजर करेंगे। इतना ही समझते हैं कंस्ट्रक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आते हैं अपने गेट पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्या है। तो ये just slide I have added, you can compare the prismatic compass और surveyor compass, not important as such. अब यहां पर आ जाओ, तो अभी आपने बोला था रेफरेंस के लिए जो टर्म हम लोग यूज करेंगे उसको बोलेंगे मेरिडियन। रेफरेंस के लिए जो टर्म हम लोग यूज करेंगे उसके लिए हम लोग बोलेंगे कंपास सर्वे में मेरिडियन। यहां देखो ध्यान से, इधर मेरी तरफ एक ऐसी इमेजिनरी लाइन, एक ऐसी इमेजिनरी लाइन जो अर्थ के ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को कनेक्ट करे, जो अर्थ के ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ पोल को कनेक्ट करे, तो मैं नहीं लगता ऐसी लाइन को हम ट्रू मेरिडियन बोल सकते हैं। A line joining the true north and the true south pole of the earth along the curvature is called as the true meridian. जल्दी बोलो हाँ। एक ऐसी लाइन जो along the curvature अर्थ के ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को कनेक्ट कर रही है, क्या ऐसी लाइन को मैं ट्रू मेरिडियन बोल सकता हूं? और ट्रू मेरिडियन का रेफरेंस लेके तुम जो भी एंगल मेजर करोगे, आज के बाद तुम उसको बोलोगे ट्रू बियरिंग। आओ, तो आपने बोला सर ये this is the true north, this is the true south, line join कर दी, this is the true meridian. अगर ये एंगल थीटा मेजर कर रहे हैं लाइन ओ ए का, तो this is going to be the true bearing of the line O A. Uses दोनों के मेजर बियरिंग ही मेजर करने बेटा, यूजेस दोनों के बियरिंग ही मेजर करने, दोनों का यूजेस बियरिंग ही मेजर करना है।
तो अगर हम रेफरेंस ले रहे हैं ट्रू मेरिडियन, <clears throat> अगर हम रेफरेंस ले रहे हैं true meridian, yes least count is different, least count is less in the case of prismatic compass, that's why prismatic compass is widely used. 30 second 1 minute, ठीक है। तो लीस्ट काउंट कम है आपके प्रिज्मेटिक कंपास का as compare to surveyor compass, that's why we are using. चलो जरा, तो अगर रेफरेंस हमारा ट्रू मेरिडियन है तो भाई देखो कर्व की बात कर रहे हो, अब हम लोग यहाँ पर हैं, क्या कर्व दिख रहा है क्या? अर्थ का कर्व हम लोग फील कर पा रहे हैं क्या? नहीं। तो यहाँ कहीं से जो ट्रू मेरिडियन निकलेगी वो इसी अर्थ सरफेस में ऐसे ही होगी, बोलो हाँ या ना? यहाँ कहीं जो ट्रू मेरिडियन होगी इस अर्थ सरफेस में ऐसे ही होगी, यस और नो? अरे बोलो। इसी प्लेन में एक लाइन है ओ ए, इसी प्लेन पे ये लाइन अर्थ सरफेस में ही एक लाइन है ओ ए, ये है तुम्हारी ट्रू मेरिडियन। ये जो एंगल बेटा मेजर कर रहे हो, मन की आँखों से देखो, तुम्हें नहीं लगता ये हॉरिजॉन्टल एंगल है? तुम्हें नहीं लगता ये हॉरिजॉन्टल एंगल है? तो आज के बाद इस हॉरिजॉन्टल एंगल को हम लोग बोलेंगे ट्रू बियरिंग। आज के बाद इस हॉरिजॉन्टल एंगल को हम लोग बोलेंगे ट्रू बियरिंग। आगे आओ। अरे अब क्या ही बताऊँ मैं। What do you mean by the magnetic bearing? चलो आगे बातचीत करें। A line joining the magnetic north and the magnetic south pole of the earth. A line joining the magnetic north and the magnetic south pole of the earth will be considered as the magnetic meridian. Will be considered as the magnetic meridian. Yes or no? और अगर मैग्नेटिक मेरिडियन से कोई भी हॉरिजॉन्टल एंगल हम मेजर करेंगे, आज के बाद मैं उसको बोलूँगा मैग्नेटिक बियरिंग।
चार टर्म मैंने आपको बता दिए और मुझे उम्मीद आपको समझ में आ गए। मैंने पहले आपको बताया ट्रू बियरिंग के बारे में, मैंने आपको बताया मैग्नेटिक बियरिंग के बारे में, मैंने आपको बताया ट्रू मेरिडियन के बारे में, मैंने आपको बताया मैग्नेटिक मेरिडियन के बारे में। The terminology of meridian and bearing is clear to everyone, yes और no? The terminology of meridian and bearing is clear to everyone, yes और नो? यहां तक के डिस्कशन में अगर किसी को कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो you can ask your doubt, you can ask your query without any problem. You can ask your doubt, you can ask your query. Compass की हेल्प से तुम कौन सी बियरिंग मेजर कर पाओगे? कंपास, कोई भी कंपास हो, प्रिज्मेटिक कंपास हो, सर्वेयर कंपास हो, कौन सी बियरिंग आप मेजर कर पाएंगे, ट्रू बियरिंग या मैग्नेटिक बियरिंग? अरे अजीमत, किसी भी लाइन की bearing in the WCB system, अभी आ रहे हैं, वहां पे आ रहे हैं। जब किसी भी लाइन की बियरिंग आप डब्ल्यूसीबी सिस्टम में मेजर करते हैं, अभी पहुंच रहे हैं। अच्छा, ट्रू मेरिडियन समझ में आ गया, मैग्नेटिक मेरिडियन समझ में नहीं आया? अरे जैसे तुमने बोला ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को मिलाने वाली लाइन ट्रू मेरिडियन होगी। अर्थ पे टिल्ट की वजह से हमारे पास एक नॉर्थ और एक साउथ और अवेलेबल है, जिसको आप मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ बोल रहे हैं। A line joining the magnetic north and magnetic south pole will known as the magnetic meridian. अब क्लियर है? <clears throat> अब क्लियर है? Now I think the discussion is clear to everyone. चलिए फिर आगे बातचीत करते हैं, कोई डाउट हो तो पूछना। <coughs> बता दिया। देखो अब ये जो भी बियरिंग आप मेजर कर रहे हो, इसको रिप्रेजेंट करने के दो तरीके हैं। इनको बियरिंग्स को रिप्रेजेंट करने के दो तरीके हैं। सर कोई एक ही तरीका बता दिए, दो क्यों बता रहे हैं? तो डिस्टेंस को तुम सेंटीमीटर में भी रिप्रेजेंट करते हो, डिस्टेंस को तुम एमएम में भी रिप्रेजेंट करते हो, डिस्टेंस को तुम फीट में भी रिप्रेजेंट करते हो, डिस्टेंस को तुम इंच में भी रिप्रेजेंट करते हो, डिस्टेंस को तुम मीटर किलोमीटर में भी रिप्रेजेंट करते हो, डिस्टेंस को तुम यार्ड में भी मेजर करते हो। हमने कभी तुमसे पूछा क्यों? अगर पूछ भी लेते क्यों, तो तुम बोलते सर जो हमें इजी लगता है वो हम यूज कर लेते, यही तो बोलते। बहुत सारी यूनिट्स हैं, बहुत सारे सिस्टम हैं, जो हमारे लिए कंफर्टेबल और सुटेबल है हम उस सिस्टम को फॉलो कर लेते हैं।
अब जैसे अगर मैं इस पेन की आपसे लेंथ पूछूँ, हाइट पूछूँ, और अगर आप आंसर मुझे किलोमीटर में देंगे थोड़ा फीलिंग कम आएगी। अगर आप इस पेन की लेंथ की डायमेंशन को सेंटीमीटर में बताएँगे तो समझना थोड़ा इजी हो जाएगा। बस बात सिर्फ इतनी है। लेकिन भैया तुम इसकी पेन की लेंथ किसी भी यूनिट में बताओ, लेंथ तो सेम रहेगी कि लेंथ बदल जाएगी? एक्चुअल लेंथ, ट्रू लेंथ तो इस पेन की सेम ही रहने वाली है ना, यस और नो, कि बदल जाएगी? बोलो। अरे जब यूनिट को कन्वर्ट अनवर्ट करके फाइनली किसी एक सिस्टम में लाओगे तो you will get the same answer ना, सेम वैल्यू ना। <clears throat> तो वही वाली बातें यहाँ पर भी हो रही हैं, वही वाली बातें यहाँ पर भी हो रही हैं। बातें कुछ ऐसी हो रही हैं कि अभी आपने बोला कि सर हम मेजर करेंगे magnetic bearing with the help of the magnetic compass, तो उन मैग्नेटिक बियरिंग को रिप्रेजेंट करने का, उस मैग्नेटिक बियरिंग को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास दो सिस्टम है। दोनों के बारे में एक एक करके बात करेंगे। पहला सिस्टम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं डब्ल्यूसीबी सिस्टम, दूसरा सिस्टम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं आरबी या फिर क्यूबी सिस्टम, आरबी या फिर क्यूबी सिस्टम। तो रिड्यूस्ड बियरिंग या फिर क्वाड्रेंटल बियरिंग सिस्टम। देखो जरा समझो सिस्टम के बारे में, जरा समझो इन सिस्टम के बारे में। तो देखो डब्ल्यूसीबी सिस्टम में तरीका क्या है ये समझ लेते हैं, और आरबी और क्यूबी सिस्टम का खेल क्या है ये समझ लेते हैं। चलो तो ये नॉर्थ साउथ तो हम समझ गए, मैग्नेटिक नॉर्थ मैग्नेटिक साउथ हो गए, बहुत बढ़िया। चार कलर की चार लाइनें ले लो, ये हो गई ओ ए, ये हो गई ओ बी, ये हो गई ओ सी, ये हो गई ओ डी। अब लाइन तो लाइन है, अरे लाइन तो लाइन है, लाइन तो कहीं भी हो सकती है भाई मेरे। ये हो गई ओ डी। अगर आप किसी भी लाइन की बियरिंग को डब्ल्यूसीबी सिस्टम में मेजर करते हैं, डिफाइन करते हैं, तो क्या बताया गया? In the case of WCB system we will always take the reference, जो हमारा रेफरेंस होगा वो नॉर्थ होगा। Always we will measure the angle from the north, always we will measure the angle from the north in the case of WCB system. जब आप नॉर्थ से एंगल मेजर करोगे तो डायरेक्शन क्या रखने वाले हम, तो डायरेक्शन जो हमेशा रखी जाएगी बेटा मेजरमेंट की वो होगी क्लॉकवाइज। किसी भी लाइन की बियरिंग को अगर हम डब्ल्यूसीबी सिस्टम में रिप्रेजेंट करेंगे, always we will measure the angle from the north in the clockwise direction, in the clockwise direction.
तो अगर यहाँ पर मैं रिप्रेजेंटेशन की बात करूँ, यहाँ पर मैं किसी भी लाइन की बियरिंग के रिप्रेजेंटेशन की बात करूँ, तो तुम्हें नहीं लगता केवल एंगल ही काफी होगा उस लाइन की पोजीशन को एक्सप्लेन करने के लिए? केवल एंगल ही काफी होगा उस लाइन की पोजीशन को एक्सप्लेन करने के लिए। यस और नो? केवल एंगल काफी होगा उस लाइन की पोजीशन को एक्सप्लेन करने के लिए। और अगर डब्ल्यूसीबी सिस्टम में बात करें तो तुम्हें नहीं लगता मेरे लाल किसी भी लाइन की जो बियरिंग है वो जीरो से लेके 360 डिग्री तक वेरी कर सकती है? किसी भी लाइन की जो बियरिंग है वो जीरो से लेके 360 डिग्री तक वेरी कर सकती है। यस और नो? कोई कठिन बातें थोड़ा बता, कठिन बातें आती नहीं मुझे, तुम्हें कठिन तो नहीं लग रहा? बताओ। अबे कुछ याद वाद नहीं करना भाई, कोई फॉर्मूला नहीं है, मस्त समझो। और पता है एक मजे की बात बताएँ, जो तुम्हारा प्रिज्मेटिक कंपास होता है, जो तुम्हारा प्रिज्मेटिक कंपास होता है वो काम करता है, वो काम करता है डब्ल्यूसीबी सिस्टम में। तो किसी भी लाइन की बियरिंग को अगर आप डब्ल्यू, प्रिज्मेटिक कंपास की हेल्प से मेजर करेंगे तो बेटा वो आपको डब्ल्यूसीबी सिस्टम में रीडिंग्स बताएगा, वो आपको डब्ल्यूसीबी सिस्टम में रीडिंग्स बताएगा। यहाँ तक का डिस्कशन क्लियर है? यहाँ तक का डिस्कशन क्लियर है? यस और no? The discussion till now is clear to everyone, yes और नो? चलें आगे बातचीत करें। चलो, सब, सब बातें मैग्नेटिक ही हो रही हैं। कंपास के केस में सारी बातें मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ की हो रही है। कंपास के केस में सारी बातें मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ की हो रही हैं। We can not indicate the true north और true south with the help of the magnetic compass. बोलिए, यहाँ तक की सभी बातें सभी को क्लियर है? यस और no? Everyone please confirm in the chat box बेटा, everyone please confirm in the chat box.
चलें फिर आगे बातचीत कर लें। चलो तो आओ जरा इन चारों लाइन की बियरिंग को मेजर करके दिखाओ। फिर मान लो तुम्हें ओ ए लाइन की बियरिंग मेजर करना है, तो ओ ए लाइन की bearing we will measure from the north in the clockwise direction. Can I say this theta one is going to be the bearing of the line O A? ऐसा बोला जा सकता है, ऐसा बोला जा सकता है, यस और नो। सिमिलरली अगर मैं इस ओबी लाइन की बियरिंग की बात करूं, ये पिंक वाली जो लाइन ओबी है, इसकी bearing we will measure from the north in the clockwise direction. This angle theta two is going to be the bearing of the line OB. Similarly, we talk about this yellow line OC. OC की जो बियरिंग है from the north in the clockwise direction, this angle is going to be theta three. अब कुछ बचा नहीं है जीवन में खास, अब जीवन में कुछ खास देखो बचा नहीं है। This theta four is going to be the line bearing of the line OD. Yes और नो? बोलो, क्या इस तरीके से इन सभी लाइन की बियरिंग्स को हम मेजर कर सकते हैं? Always we will measure the angle from the north in the clockwise direction. Only angle is going to be sufficient to get the position of the line. अगर मैं बोलूं किसी लाइन की जो, किसी लाइन की जो बियरिंग है वो 320 डिग्री है, किसी लाइन की जो बियरिंग है वो 320 डिग्री है, तुम्हें पता चल जाएगा वो लाइन कहां पर लाई कर रही है, तुम्हें पता चल जाएगा वो लाइन कहां पर लाई कर रही है, यस और नो। तो ये तो बियरिंग का रिप्रेजेंटेशन का तरीका हुआ in the case of WCB system. In the case of WCB system बात करते हैं आरबी और क्यूबी सिस्टम की। आओ खेलें, आओ खेलें। O A O B O C O D. चलो तो in the case of, in the case of WCB और आरबी सिस्टम, सॉरी आरबी और क्यूबी सिस्टम, रेफरेंस क्या होगा? तो रेफरेंस बेटा इन्होंने बोला नॉर्थ भी हो सकता है और साउथ भी हो सकता है। ये क्या बात है यार, रेफरेंस नॉर्थ भी हो सकता है और साउथ भी हो सकता है। शुरू से ही कंफ्यूजन वाला गेम था। चलो कोई बात नहीं। तुमने बोला सर लगे यहाँ तो डायरेक्शन भी बता दो, तो सर ने बोला डायरेक्शन क्लॉकवाइज भी हो सकती है और एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकती है। हद ही है, मतलब अब भयंकर कंफ्यूजन ही है। तुमने कहा ठीक है सर चलिए थोड़ा समझाइए। और सर हम कैसे, हमें पता चलेगा कि हम जिस लाइन की बियरिंग को मेजर कर रहे हैं वो नॉर्थ से मेजर करें या साउथ से मेजर करें, ये सर हमें पता कैसे चलेगा? सर वो सेंटर कंसीडर किया है, वो, वो पॉइंट है ऑब्जर्वेशन पॉइंट, नॉट सेंटर बेटा। ओ पे हम खड़े होके बाकी सभी लाइंस की बियरिंग्स को मेजर कर रहे हैं। Observation point, O is the observation point, not centre. O is the observation point, not centre. तो बात ये चल रही थी कि सर आप बोल रहे हैं आप एंगल नॉर्थ से मेजर कर सकते हैं, साउथ से मेजर कर सकते हैं, आप एंगल क्लॉकवाइज मेजर कर सकते हैं, आप एंगल एंटी क्लॉकवाइज मेजर कर सकते हैं। अब हो गए हम थोड़ा सा कंफ्यूज। तो इस कंफ्यूजन को खत्म करने के लिए मैंने बोला जिस भी लाइन की बियरिंग मेजर कर रहे हो देख लेना वो कहां से पास में है। नॉर्थ से अगर पास में हो तो एंगल नॉर्थ से मेजर कर लेना, साउथ से अगर वो लाइन पास में है तो एंगल साउथ से मेजर कर लेना। तुमने कहा अब कुछ हद तक बातें ठीक है, अभी मेजर करके भी देखेंगे। जाहिर सी बात है क्योंकि अब अगर मैं रेंज की बात करूं तो रेंज जो है वो किसी भी लाइन की बियरिंग की वो जीरो से नब्बे डिग्री तक ही वेरी करेगी, क्योंकि अब, अब आप एक ही क्वाड्रेंट में लाई करने वाले हैं। एक क्वाड्रेंट से जब बाहर नहीं जाओगे तो एक क्वाड्रेंट की जो रेंज है एंगल वाइज वो जीरो टू नाइंटी डिग्री तो है, जीरो टू नाइंटी डिग्री तो होगी, यस और नो, यस और नो। कहीं से भी मेजर कर लो फिर अच्छा है। अगर दोनों तरफ से सेम है तो नॉर्थ से भी मेजर कर लो, साउथ से भी मेजर कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, <clears throat> ठीक है। <clears throat> सिमिलरली अब लेकिन अगर मैं रिप्रेजेंटेशन की बात करूं तो केवल एंगल से काम नहीं चलेगा, केवल एंगल से अब काम नहीं चलेगा, क्योंकि मैंने फॉर एग्जांपल बोला किसी लाइन की बियरिंग कितनी, आपने बोला 45 डिग्री। अब वो 45 डिग्री हो सकता है आपने नॉर्थ से मेजर किया हो, मैं उसको कंसीडर कर रहा हूं, मैं उसको कंसीडर कर रहा हूं साउथ से, तो, तो कंफ्यूजन हो जाएगा ना। तो only angle is not going to be sufficient, only angle is not going to be sufficient for the representation of the bearing in the case of RB और क्यूबी सिस्टम। तो अब यहां पर आपको एंगल के साथ साथ <clears throat> अब आपको यहां पर एंगल के साथ साथ क्या मेंशन करना पड़ेगा, डायरेक्शन भी मेंशन करनी पड़ेगी। तो फॉर एग्जांपल आप लिख सकते हैं ये एंगल मैंने नॉर्थ से मेजर किया है ईस्ट की तरफ, ये एंगल मैंने साउथ से मेजर किया है वेस्ट की तरफ, तब जाके कहानी क्लियर होगी, तब जाके कहानी क्लियर होगी, यस और नो।
तो only angle is not going to be sufficient. यहां तक की सभी बातें सभी को क्लियर, <clears throat> यस और no? Any doubt to anyone? Any doubt to anyone? चलें आगे खेलें। तो सर इन लाइनों की जरा बियरिंग एक बार लिख के बताइए, इन सभी लाइनों की बियरिंग लिख के बताइए। ओए की बियरिंग कैसे लिखेंगे? तो ये ओए जो है वो नॉर्थ से करीब में दिख रही, तो ये एंगल मेजर कर लो थीटा वन। तो कहां से मेजर कर रहे हो? नॉर्थ से, थीटा वन किधर? ईस्ट की तरफ। ये बियरिंग हो जाएगी ओए की, ये बियरिंग हो जाएगी ओए की। सिमिलरली अगर बात करें ओबी की, सर ये ओबी जो है साउथ से पास दिख रहा है, मान लो एंगल थीटा टू है, तो ओबी के लिए लिख देंगे साउथ से मेजर किया थीटा टू, किधर? ईस्ट की तरफ, किधर? ईस्ट की तरफ। सर ये बात कर लेते हैं लाइन ओसी की। ओसी जो लाइन है सर, मान लो ये एंगल मेजर कर रहे हैं थीटा थ्री, तो साउथ से मेजर कर रहे हैं थीटा थ्री मेजर कर रहे हैं वेस्ट की तरफ। और लास्ट में बात कर लेते हैं लाइन ओडी की, और ओडी जो एंगल आप मेजर कर रहे हो बेटा, let's say you are measuring this angle theta four, तो north theta four west. This will be the representation of same lines, same line की बियरिंग का रिप्रेजेंटेशन ये हो गया आपका आरबी और क्यूबी सिस्टम में, ये हो गया आपका आरबी और क्यूबी सिस्टम में। मेरे सभी लाल एक बार बता देंगे चैट बॉक्स में, चैट बॉक्स को लाल करके बता देंगे सभी लाल कि यहां तक की सभी बातें क्लियर हैं, हाँ या हाँ। बहुत बढ़िया, thank you for your wonderful response. ऐसे दो चार बार कर दिया करो तो स्ट्रेप्सिल क्या होता है उसकी जरूरत ही ना पड़े फिर। हाँ, Thank you, thank you everyone. चलो आओ एक और मजे की बात बता दूं, जो तुम्हारा <clears throat> सर्वेयर कंपास होता है, जो तुम्हारा सर्वेयर कंपास होता है वो वर्क करता है बेटा। Your surveyor compass will work on the RB और क्यूबी सिस्टम। तो अगर आप सर्वेयर कंपास यूज कर रहे हैं, अगर आप सर्वेयर कंपास यूज कर रहे हैं किसी भी लाइन की बियरिंग को मेजर करने के लिए, तो वो जो बियरिंग्स मिलेंगी वो आपको आरबी और क्यूबी सिस्टम में मिलेंगी। सर इतनी देर जो आपने बताया है, अच्छा तुम बताओ, <clears throat> तुम बताओ इन दोनों सिस्टम में कंफ्यूजन कम किसमें है? इन दोनों सिस्टम में कंफ्यूजन कम किसमें है बोलो? तो अब ये मान लें कि WCB system is less confusing. देखो है तो दोनों ही सही, बट अब ये तो आपको डिपेंड करता है कि आप किसमें ज्यादा कंफर्टेबल हो। तो मुझे ऐसा लगता है कि डब्ल्यूसीबी सिस्टम में कंफ्यूजन कम है। तो चलो आगे जब कभी भी बियरिंग को रिप्रेजेंट करने की जरूरत पड़ेगी तो हम डब्ल्यूसीबी सिस्टम को प्रेफर करेंगे, तो हम डब्ल्यूसीबी सिस्टम को प्रेफर करेंगे। यहां तक की बात क्लियर है? तो हम डब्ल्यूसीबी सिस्टम को प्रेफर करेंगे, यहां तक की बात क्लियर है? We will prefer the WCB system. सवाल जो आता है यहां पर वो आता है इनके कन्वर्जन से रिलेटेड। सवाल जो आता है यहां पर वो आता है इनके कन्वर्जन से रिलेटेड। आपसे बोला जाएगा कि रीडिंग्स जो आपको गिवन है वो <clears throat> रीडिंग्स जो आपको गिवन है, रीडिंग्स जो आपको गिवन है वो डब्ल्यूसीबी सिस्टम में उनको आरबी और क्यूबी में कन्वर्ट करिए, या फिर रीडिंग्स आपको आरबी और क्यूबी सिस्टम में गिवन है उनको डब्ल्यूसीबी सिस्टम में कन्वर्ट करिए। कर लोगे? कर लोगे? <clears throat> कर लोगे? यस और नो? <clears throat> हो जाएगा। तो कन्वर्जन के कुछ बेसिक सवाल वन मार्क प्रॉब्लम आपको देखने को मिलते हैं जो आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे, जो अब आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे। तो this was the discussion related to the representation of the bearing RB और क्यूबी सिस्टम। जो बताया सब लिख दिया है, ये लो, जो बताया है सब लिख दिया है, समझा दिया है, बता दिया है। नोट्स ऐप पर मिल जाएंगे, नोट्स ऐप पर मिल जाएंगे। मैग्नेटिक बियरिंग क्या होती है किसी लाइन की बात कर चुके हैं। अगला जो इंपॉर्टेंट डिस्कशन है that is related to the magnetic declination.
तो नेक्स्ट जो डिस्कशन है that is related to the next discussion is example बता दें। अरे कुछ है ही नहीं, लो कैसी छोटी छोटी बातें करते हो यार तुम, तुम बोलोगे मैं एग्जाम्पल नहीं कराऊँगा। हाँ लो, तो डब्ल्यूसीबी सिस्टम में कुछ यूनिट्स दी गई थी, ओए लाइन की, ओबी लाइन की, ओसी लाइन की, ओडी लाइन की। 50 डिग्री ये दिया गया था, 100 डिग्री ये दिया गया था, 220 डिग्री और ये दिया गया था 330 डिग्री। पूछा गया इनको आरबी और क्यूबी सिस्टम में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। कर लो एग्जाम्पल, कर लो एग्जाम्पल, कर लो, लो सॉल्व कर लो, कर लो। किसको करना था एग्जाम्पल? अरे भैया कुछ है ही नहीं, क्या कर रहे हो? ओ ए लाइन की जो बियरिंग दी गई है वो दी गई है 50, 50 होगा यहाँ, खत्म। ओबी लाइन की जो बियरिंग दी गई 100, ये लाइन होगी ओबी लगभग लगभग 100। ओसी लाइन की बियरिंग है 220, 0, 90, 180, ये हो गई ओसी लाइन, ये बियरिंग दे रखी गई है 220 डिग्री। ओडी लाइन जो है हमारी वो 330 है, तो this angle is given as 330 degree, 330 degree. अरे यार नहीं कर पाएँगे क्या? तो जब बेटा बात करेंगे आरबी और क्यूबी सिस्टम की तो नॉर्थ से मेजर करेंगे 50 डिग्री मेजर करेंगे ईस्ट, हो गया कन्वर्जन। इस 100 की बात करें साउथ से मेजर करेंगे, ये पूरा एंगल 100 है, ये 180 होना चाहिए, ये 100 गिवन है, बचा हुआ 80। साउथ से मेजर कर लिया 80 ईस्ट की तरफ। ओसी लाइन की बियरिंग मेजर करेंगे तो ये एंगल चाहिए, ए, 220 में से 180 माइनस कर दें तो आ जाएगा 40, तो साउथ से 40 मेजर कर लिया वेस्ट में, ये एंगल इसके लिए रिक्वायर्ड है। This is going to be north west 30 degree, खेल खत्म। अब ठीक है, तो सेम लाइन की बियरिंग को आप डब्ल्यूसीबी सिस्टम में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, सेम लाइन की बियरिंग को आप आरबी और क्यूबी सिस्टम में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जो कि हम लोगों ने किया। <clears throat> Discussion is clear, discussion is clear. Okay, now let's move to the next and very important topic, that is the magnetic declination. That is the magnetic declination. समझ लो ध्यान से होता क्या है। It is the horizontal angle, इधर देखो ध्यान से, it is the horizontal angle, it is the horizontal angle at any place, at any place it is the horizontal angle between the true meridian and the magnetic meridian.
अब ये टिल्ट फिक्स तो है नहीं, चेंज होता रहता है समय के साथ साथ। ट्रू मेरिडियन वाली बातचीत फिक्स है कि ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ यहाँ होते किसी भी, अब समझ लो सुभजीत, किसी भी लाइन की बियरिंग को अगर आप डब्ल्यूसीबी सिस्टम में रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसको आप अजीमत बोल सकते हैं। Azimuth is the representation of the bearing of any line in WCB system. तो it is the horizontal angle between the true meridian and the magnetic meridian of the any line at any place. समझो जरा, देखो जरा, तो भैया कुछ भी चेंज हो जाए, कुछ भी चेंज हो जाए, ट्रू मेरिडियन तो नहीं चेंज होगा ना। कुछ भी चेंज हो जाए, ट्रू मेरिडियन तो नहीं चेंज होगा ना। <clears throat> कुछ भी हो जाए, ट्रू मेरिडियन तो नहीं चेंज होगा ना। हाँ, इट मे बी पॉसिबल कि मैग्नेटिक मेरिडियन के हालात कभी ऐसे हैं और मैग्नेटिक मेरिडियन के हालात कभी ऐसे हैं। तो सबसे पहले तो सर ने ये बोला कि what do you mean by the magnetic declination, what do you mean by the magnetic declination. Magnetic declination होता क्या है? It is the horizontal angle between the true meridian and magnetic meridian. It is the horizontal angle between the true meridian and magnetic meridian. यार तुम्हें नहीं लगता यहां पर जो डिक्लिनेशन है वो टुवर्ड्स ईस्ट है, यहां पर जो डिक्लिनेशन है वो टुवर्ड्स वेस्ट है। तो मेरे लाल <coughs> इसको बोलते हैं हम लोग ईस्टर्न डिक्लिनेशन। और जनरली जो हम क्लॉकवाइज मेजरमेंट करते हैं, चलो क्लॉकवाइज कर रहे हैं तो इसको लिख दो क्लॉकवाइज डिक्लिनेशन, और मेरे लाल इसी को आप लिख सकते हो पॉजिटिव डिक्लिनेशन। पॉजिटिव डिक्लिनेशन। सारी बातों का मतलब एक ही है, सारी बातों का मतलब एक ही है। ईस्टर्न डिक्लिनेशन बोल दो, क्लॉक, क्लॉकवाइज डिक्लिनेशन बोल दो, या फिर इसको आप बोल दो पॉजिटिव डिक्लिनेशन, सबका मतलब सेम है। करेंगे करेंगे, डेटा गिवन होगा हमें, दे सब, रुक जाओ रुक जाओ। हाँ, सिमिलरली अगर इसकी बात कर लें तो बेटा इसको हम लोग बोल सकते हैं वेस्टर्न डिक्लिनेशन, इसको हम लोग बोल सकते हैं वेस्टर्न डिक्लिनेशन, इसको हम लोग बोल सकते हैं एंटी क्लॉकवाइज डिक्लिनेशन, और इसी को हम लोग बोल सकते हैं निगेटिव डिक्लिनेशन, इसी को हम लोग बोल सकते हैं निगेटिव डिक्लिनेशन। यहां पर भी सभी बातों का मतलब जो है वो सेम है। क्लियर?
अब यहाँ से सवाल कैसे आते हैं जरा ये समझिए। यहाँ पर जो सवाल है वो कैसे आते हैं, मैंने बोला कि अब आंसर बताना आपको, केवल सवाल ध्यान से सुनना, आंसर बताना, दोबारा सवाल पूछना नहीं क्योंकि याद वाद कुछ है नहीं। ऐसे रैंडम एक सवाल दे रहा हूं, डेटा दे रहा हूं, तो लिसन केयरफुली और आंसर देना आपको। कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया, दोबारा डेटा मत पूछना, चाहो तो लिख लेना कॉपी में। मैंने बोला कि किसी भी जगह पर जो डिक्लिनेशन है वो तीन डिग्री ईस्ट है, किसी भी जगह पर जो डिक्लिनेशन है वो तीन डिग्री ईस्ट है, वहाँ पर आपने किसी एक लाइन की बियरिंग को मेजर किया है, वो बियरिंग है मैग्नेटिक बियरिंग को मेजर किया है और वो बियरिंग है पचास डिग्री, तो उसी लाइन की ट्रू बियरिंग क्या होगी, उसी लाइन की ट्रू बियरिंग क्या होगी जहाँ पर डिक्लिनेशन तीन डिग्री ईस्ट है और मैग्नेटिक बियरिंग जो आपने मेजर की है वो पचास डिग्री है। क्या इसी सवाल को मैं ऐसे भी बोल सकता था कि किसी जगह पर किसी लाइन की ट्रू बियरिंग तिरेपन डिग्री है, सुनो ध्यान से, किसी लाइन की किसी जगह पर मैग्नेट ट्रू बियरिंग जो है वो तिरेपन डिग्री है और वहाँ पर डिक्लिनेशन जो है वो थ्री डिग्री ईस्ट है, तो उस लाइन की मैग्नेटिक बियरिंग क्या होगी? <coughs> सॉरी, उस लाइन की मैग्नेटिक बियरिंग क्या होगी? अगला सवाल, अगर मैं बोलूं किसी लाइन की, अगर मैं बोलूं किसी लाइन की किसी प्लेस पे मैग्नेटिक बियरिंग पचास डिग्री है और वहाँ पर जो डिक्लिनेशन है वो थ्री डिग्री वेस्ट है, वहाँ पर जो डिक्लिनेशन है वो थ्री डिग्री वेस्ट है, तो what will be the true bearing? अब किन्हीं ने किस कुछ लोगों ने आंसर सैंतालीस भी दे दिया है, तो वो भी तो डिसअपॉइंट ना हो। हाँ, तो एक सवाल ऐसा होना चाहिए जिसका आंसर सैंतालीस भी आए, क्यों? तो समझ में आ गया? How with the help of the declination, how with the help of the declination we can relate the true bearing और the magnetic bearing of the line. True bearing और मैग्नेटिक बियरिंग को हम किस तरीके से रिलेट कर सकते हैं डिक्लिनेशन की हेल्प से, ये पॉइंट क्लियर है? ये पॉइंट सभी को क्लियर है, यस और नो?
सवाल आते रहते हैं, वन वन मार्क के छोटे छोटे प्रॉब्लम यहाँ से देखने को मिलेंगे। तो दिस वाज द डिस्कशन। अब ये जो वेरिएशन हो रहा है डिक्लिनेशन में, जो वेरिएशन हो रहा है, चार तरीके के वेरिएशन होते हैं, diurnal variation, annual variation, secular variation और irregular variation. Diurnal variation, annual variation, secular variation और रेगुलर वेरिएशन। डेली बेसिस पे, किसी भी प्लेस पे डेली बेसिस पे मैग्नेटिक मेरिडियन की पोजीशन में जो चेंज आ रहा है, जिसकी वजह से डिक्लिनेशन चेंज हो रहा है आपका, इस तरीके को हम बोलते हैं diurnal variation based on the daily basis. Annual variation का मतलब जैसा आप सभी को पता है ईयरली बेसिस पे। Secular variation over a long period of time, मान लो सौ साल में, डेढ़ सौ साल में जो वेरिएशन देखने को मिल रहा है, उस तरीके के वेरिएशन को आप बोल सकते हैं सेकुलर वेरिएशन। उस तरीके के वेरिएशन को आप बोल सकते हैं सेकुलर वेरिएशन। और कभी-कभी ऐसा भी वेरिएशन ऑब्जर्व आपको होगा जिसका कोई पैटर्न नहीं है, इस तरीके के वेरिएशन को हम क्या बोलते हैं? इस तरीके के वेरिएशन को हम बोलते हैं इर्रेगुलर वेरिएशन। शमशाद, पढ़ लिया बेटा मैंने आपका कमेंट, डोंट वरी, पढ़ लिया है। आई विल फॉरवर्ड, अरे मत करो बार बार, पढ़ लिया था, पहली बार में ही पढ़ लिया है। So I will forward your concern to the technical team और very soon they will resolve. और अगर आपने ऑलरेडी बताया है तो टीम इज, ये मान के चलिए team is already working on it, और आपसे ज्यादा जल्दी टीम को है कि उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाए। थोड़ा सा पेशेंस रखिए, थिंग्स विल गेट सॉल्व। ठीक है बेटा, तो टीम इज वर्किंग। ठीक है, तो दीज आर द वेरिएशन। यहां से सवाल कैसे आता है, बोलेगा इनमें से कौन सा रीजन नहीं है, कोई एक नाम बदल देगा। ठीक है, यहां पे लिख देगा रेगुलर, रेगुलर नहीं है कोई वेरिएशन, इनरेगुलर। क्लियर है? तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। एक ऑब्जर्वेशन है जो आपको पता होना चाहिए, एक ऑब्जर्वेशन है जो आपको पता होना चाहिए। डेली बेसिस के जो वेरिएशन होते हैं वो समर में ज्यादा होते हैं as compare to the winter. Daily basis diurnal variations are more in the case of summer as compare to the winter. तो this is the observation that you should know related to the variation. This is the observation that you should know related to the, related to the declination. Clear है बेटा? चलो, तो ये सब मैंने आपको बता दिया। ईस्टर्न डिक्लिनेशन क्या होता है, वेस्टर्न डिक्लिनेशन क्या होता है। No need to remember any formula, no need to remember any formula. इसका बेसिक हम लोगों ने समझ लिया है और उसी बेसिक को सॉल्व करके, अप्लाई करके कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। You can, you can solve any question related to the declination with the help of the basic concept. No need to remember this plus और माइनस और ट्रू बियरिंग और magnetic bearing system. So this was the discussion. चलो एक पॉइंट और कवर कर लेते हैं, and this is going to be the last topic for the today's class, and that is the angle of dip. Angle of dip और एंगल ऑफ डिप्रेशन क्या होता है, <clears throat> ध्यान से समझना। अभी तक आप बात कर रहे थे हॉरिजॉन्टल एंगल की, आज के डिस्कशन में ये पहला और आखिरी एंगल है जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे, और ये होने वाला वर्टिकल एंगल, ये होने वाला vertical angle. So what do you mean by the angle of dip और angle of depression? This is the last topic. What do you mean, what do you mean by the angle of dip और एंगल ऑफ डिप्रेशन? तो it is the vertical angle between the magnetic flux line and the earth surface. Sir ये वर्टिकल एंगल कैसे हो गया? तो आपने बोला सर ये अर्थ है, अर्थ का ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। आप सभी को पता है कि magnetic flux line will originate from the north और फाइनली कहां पर जाने वाली है वो साउथ। विजुअलाइज कर पा रहे हो? These are the magnetic flux line originating from the north and terminating towards the south. Visualize कर पा रहे हो? हाँ या ना? विजुअलाइज कर पा रहे हो? यस और नो? तो for example this is the north pole. अगर हम नॉर्थ पोल में बात करें तो तुम्हें नहीं लगता है नॉर्थ पोल में, नॉर्थ पोल में मैग्नेटिक फ्लक्स लाइन और अर्थ सरफेस के बीच में कितना एंगल होगा? This is the earth surface at the pole, चपटी है पोल अपना, है? फ्लैट है। This is the, this is the magnetic flux line. What will be this angle? तो सेम कहानी साउथ पोल में भी होगी क्या? और मेरे लाल तुम्हें नहीं लगता है ये एंगल जो सर तुम्हें दिखा रहे हैं अर्थ सरफेस और मैग्नेटिक फ्लक्स लाइन के बीच में, ये वर्टिकल एंगल है ना कि हॉरिजॉन्टल एंगल है। ये वर्टिकल एंगल है ना कि हॉरिजॉन्टल एंगल है। यस और नो?
बताओ भाई। तो how you can define the angle of dip और angle of depression? It is the vertical angle between the magnetic flux line and the earth surface. तो अगर इस एंगल की हम बात करें पोल्स में, अगर हम इस एंगल की बात करें नॉर्थ पोल और साउथ पोल में, तो ये एंगल दिखेगा आपको 90 डिग्री। इक्वेटर पे अगर बात करें, इक्वेटर ये अर्थ सरफेस, ये फ्लक्स लाइन, कितना वर्टिकल एंगल है इक्वेटर पे? ये हालात है अर्थ सरफेस के और ये है फ्लक्स लाइन, वर्टिकल एंगल कितना है at equator? What will be the vertical angle at equator? What will be the vertical angle? इनके अलावा कोई और जगह हो, ये वर्टिकल एंगल वेरी करेगा जीरो से लेकर 90 डिग्री। पोल्स और इक्वेटर के अलावा किसी भी पॉइंट पे देख लो, अर्थ सरफेस और मैग्नेटिक फ्लक्स लाइन के बीच में जो एंगल होगा that will be in between the zero to 90 degree. तो जनरली यहाँ से भी सवाल पूछ लिए जाते हैं। From that point of view we have discussed about the angle of dip और एंगल ऑफ डिप्रेशन। सो आज के क्लास का डिस्कशन हम लोग यहीं तक रखेंगे। तो कल कुछ कंपास में मेजरमेंट्स की बात करेंगे, कौन-कौन से मेजरमेंट्स करते हैं, कुछ सिंपल ऑब्जर्वेशंस की बात करेंगे और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो अभी हमारा डिस्कशन का पार्ट रहने वाला है in the case of compass surveying, that is going to be the local attraction. और जैसे ही हम लोग compass surveying को कंप्लीट करेंगे, तुरंत हम लोग मूव कर जाएँगे नेक्स्ट चैप्टर में, that is going to be the traverse survey. तो जो भी कुछ कंपास सर्वे में हमने पढ़ा उन सभी कंसेप्ट्स को हम लोग अप्लाई करेंगे ट्रैवर्स सर्वे में। और ट्रैवर्स सर्वे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके GATE exam point of view से, जहाँ से एक बहुत अच्छा सवाल आपको देखने को मिल सकता है गेट में। So again I am repeating, this was the third lecture. इस Crash Course का ये तीसरा लेक्चर है और लगभग लगभग हम लोगों ने तीन चैप्टर कंप्लीट भी कर लिए हैं। So those who have miss the lecture, जिनके भी ये लेक्चर मिस हो गए हैं, वो सभी लोग इन लेक्चर्स को स्टार्टिंग से देख लें। अभी केवल तीन ही लेक्चर हुए हैं, ताकि आने वाले जो लेक्चर्स हैं आप उनको अच्छे से क्या कर पाएं, एंजॉय कर पाएं। सर एक सजेशन चाहिए, बहुत सारा कंटेंट हो जा रहा है रिवीजन में, बहुत प्रॉब्लम हो रही है, how to manage it? You need to manage it. बाकी काम सब बंद कर दो। प्रॉब्लम ये हो रही है कि बाकी काम में भी टाइम लग रहा है, <clears throat> ठीक है, बाकी नहीं नहीं ऐसा कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं। मैंने किसी ऐसा कोई एक पर्टिकुलर कमेंट नहीं ध्यान दिया था, बट मुझे लगा उस समय आप लोग आपस में कुछ कर रहे हैं डिस्कशन जो कि शायद रिलीवेंट नहीं है, तो उसके लिए मैंने बोला, नो नीड टू वरी, ठीक है। <clears throat> तो बेटा अभी आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आपको मैनेज करना है। कैसे मैनेज करना है? टाइम तो लिमिटेड है ना, टाइम तो सेम ही है। तो ये करिए कि जो चीज़ें थोड़े दिन के लिए टाली जा सकती हैं, जहाँ पर टाइम को सेव किया जा सकता है, उन जगह से अपने टाइम को बचाइए और पढ़ाई में लगाइए। तो करना पड़ेगा, इसका कोई शॉर्टकट नहीं है। इसकी कोई ऐसी दवा नहीं मिलती कि हम लोग जाएं और अभी एक बार ले आएं और पूरा रिवीजन हो जाए। तो ये खुद को ही करना पड़ेगा और अपनी अपनी कैपेबिलिटीज़ और अपनी अपनी <clears throat> इफिशियंसी पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। तो यू नीड टू फाइट जो भी सिचुएशन है रिवीजन की मैनेजमेंट से रिलेटेड। बट एक सजेशन है कि टाइम अगर आपके पास अवेलेबल रहेगा तो आप उन चीज़ों को मैनेज कर पाएंगे। अब ये आप अपने शेड्यूल को एनालाइज करके चेक कर लीजिए कि कहाँ कहाँ से, कहाँ कहाँ से आप अपने टाइम को सेव कर सकते हैं टिल योर एग्जाम। एक बार एग्जाम ओवर हो जाएगा अच्छे से, फिर करो बाकी चीज़ें, ठीक है। हाँ हाँ बेटा, क्लासेस आपकी रेगुलर क्लासेस का जो टाइम है वो 6:30 टू 8:30 ही है और इवनिंग में ही है। केवल आज आपकी एक एक्स्ट्रा क्लास हुई थी क्योंकि कल क्लास नहीं हो पाई थी, तो कल कुछ कनेक्टिविटी का इशू था मेरे साइड से, तो इस वजह से हम लोग क्लास कल कंडक्ट नहीं कर पाए थे। वो क्लास मैंने मॉर्निंग में ली थी, ठीक है। So this was all about for this class. मिलते हैं कल, अच्छे से कंसेप्ट्स को रिवाइज करिए। Thank you everyone, keep learning बेटा, थैंक यू।